Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के लाइव क्लास में। और आज हम पढ़ेंगे क्लास 12th physics के Hindi Medium में विद्युत चुम्बकीय प्रेरण। विद्युत आवेश तो पढ़ चुका, विद्युत चुम्बकीय प्रेरण, Electomagnetic Induction. ओके, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इंग्लिश में electromagnetic induction. Good evening, good evening. तो आ गए सभी। तो विद्युत चुम्बकीय प्रेरण बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आपको ध्यान से समझना है। एक तरह से यहाँ से एक नया physics का शुरुआत होता है। अभी स्कूल ओपन नहीं हुआ है, हम विद्युत चुम्बकीय प्रेरण में पहुंच गए हैं। That means आपको क्लास बहुत एडवांस में मिल रहा है, बहुत जल्दी आपको तैयारी कंप्लीट करना है, उसके बाद बार बार रिवीजन करना है और साथ में कॉम्पिटिटिव एग्जाम को भी लेके चलना है, क्योंकि आपके पास सफिशिएंट टाइम है। इस तरह से फिर एक आप एक अच्छा स्कोर कर सकते हो। ओके, तो तैयार हैं सब? तैयार हैं सब? इस बीच में सब रिवीजन किया? वैसे हम अपने प्रीवियस लेक्चर को कंपाइल करके एक एक वीडियो में आपको वन शॉट प्रोवाइड करा रहे हैं। हम रिवीजन के समय आपको वन शॉट और अलग से प्रोवाइड कराएंगे। अभी हमारे जो छः लेक्चर, सात लेक्चर, आठ लेक्चर किसी किसी चैप्टर के स्ट्रेंथ के हिसाब से होता है, सबको एक साथ भी हम प्रोवाइड करा रहे हैं। ऐसा करने के पीछे हमारा पर्पज़ ये है कि आप वो सारे लेक्चर सिंगल सिटिंग में आप रिवाइज कर सको, एक बार में ही आप उसको रिवाइज कर सको, इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं। और वो बहुत ज़रूरी है, रिवीजन के लिए वो बेस्ट है। ये जो आपका लाइव क्लास है पार्ट पार्ट में, वो एक बार पढ़ने के लिए अच्छा है, शुरुआत में बेसिक चीज़ को स्ट्रांग करने के लिए, फिर उसको रिवीजन करने के लिए वन शॉट अच्छा है, इसलिए वो आपको एक साथ हम प्रोवाइड करा रहे हैं। ठीक है, तो आपके लिए अच्छा है। बाद में जब हमारा सिलेबस कंप्लीट होगा तो हम आपको लाइव क्लास में ही वन शॉट क्लास प्रोवाइड कराएंगे, तो वहाँ एक बार आपका और रिवीजन हो जाएगा। इस प्रकार से हमारी पूरी कोशिश है कि हम आपको इतने कंटेंट्स प्रोवाइड कराएं और इतने बार रिवीजन कराएं कि बोर्ड एग्जाम के आते तक आपको physics पूरा हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर हो जाना चाहिए और आप नाइन्टी फाइव प्लस पंचानवे नंबर से ऊपर मार्क्स लाने के पोजीशन में तैयार हो जाएं। ऐसा हमारा प्रयास है, बाकी आप लोगों का मेहनत है। ओके, चलिए, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। ठीक है, तो क्लास स्टार्ट करें। विद्युत चुम्बकीय प्रेरण, Electomagnetic Induction. सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूं कि इलेक्ट्रो एंड मैग्नेटिक इंडक्शन दो शब्द से मिलकर बना है, विद्युत और चुंबकीय प्रेरण। ये एक ऐसा चैप्टर है जहां से इलेक्ट्रिसिटी के प्रोडक्शन के बारे में, विद्युत का उत्पादन कैसे होता है, विद्युत का उत्पादन लार्ज स्केल में कैसे किया गया। आज जो हम इलेक्ट्रिसिटी यूज कर रहे हैं अपने घर में, देखो इलेक्ट्रिसिटी का जो प्रोडक्शन है वो बहुत पहले हो चुका था।
लेकिन इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन इतना स्मॉल स्केल में होता था और इतना कॉस्टली था और इतनी कठिनाई थी उसको डेवलप कर, उसको उत्पादन करने में कि वह केवल लेबोरेटरी तक, वैज्ञानिकों तक सीमित था। जैसे हम केमिकल रिएक्शन से, इलेक्ट्रोलाइट्स के हेल्प से आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा इलेक्ट्रिक सेल, तो वहाँ पर क्या होता है, इलेक्ट्रोलिसिस करके थोड़ा बहुत करंट उत्पादन कर लेते थे, जिसमें छोटा मोटा बल्ब जल जाए, छोटे मोटे सर्किट में काम चल जाए, इतना ही काम हो पाता था। पहले शुरुआत में जब इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन किया गया रासायनिक क्रियाओं के द्वारा, जो आप सेल पढ़ते हो केमिस्ट्री में, आप लोग पढ़ते हो सेल के बारे में, प्राइमरी सेल, सेकेंडरी सेल, तो ये विद्युत का बहुत स्मॉल क्वांटिटी में प्रोडक्शन का सिस्टम था। लेकिन बाद में जो लार्ज स्केल में प्रोडक्शन हुआ इलेक्ट्रिसिटी का, वो एक महान वैज्ञानिक जिनका नाम है फैराडे, माइकल फैराडे के द्वारा उत्पादन हुआ। अभी हम आगे डिटेल में इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, मैं पहले उसका आपको चैप्टर का बैकग्राउंड आपको डिस्कस कर रहा हूं। तो उन्होंने जो एक्सपेरिमेंट किया उसके बेस पर इतना ज़्यादा, इतना लार्ज स्केल में इलेक्ट्रिसिटी डेवलप किया गया। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि वो इतना सस्ता था, इतना चीप था वो, कि वो आम आदमी तक हर घर में पहुंच सका। आज वही इलेक्ट्रिसिटी हम लोग यूज़ कर रहे हैं। तो फैराडे की ही देन है जिसके कारण आज हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को अपने घर में यूज़ कर पाए, अदरवाइज केवल लैब में था वो, सिर्फ वैज्ञानिकों के पास था। तो विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का मतलब होता है विद्युत और चुंबक के संयुक्त प्रयास से, उसके प्रेरण से, मैग्नेट के सहायता से विद्युत उत्पन्न होना, उसकी प्रेरणा से, उसकी प्रेरण से विद्युत उत्पन्न होना क्या कहलाता है, विद्युत चुम्बकीय प्रेरण कहलाता है। तो सीधा सीधा विद्युत चुम्बकीय प्रेरण चैप्टर का मतलब यही है कि चुंबक के हेल्प से हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन करते हैं। आगे हम देखेंगे कि कैसे हम करते हैं, और ये चैप्टर आगे के पूरे चैप्टर का, क्योंकि इसके बाद जब हम प्रत्यावर्ती धारा पढ़ेंगे तो पूरा प्रत्यावर्ती धारा इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। तो यह छोटा चैप्टर है बट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका बेस आपको आगे काम आएगा। देखो सबसे पहले हम विद्युत चुम्बकीय फ्लक्स पढ़ लेते हैं। विद्युत चुम्बकीय फ्लक्स या चुंबकीय फ्लक्स कहें, मैग्नेटिक फ्लक्स, ये एक्चुअल में ओनली मैग्नेटिक फ्लक्स है, इसमें विद्युत वर्ड नहीं रहेगा, ये बाय मिस्टेक हो गया है। इसको हम केवल चुंबकीय फ्लक्स कहेंगे। विद्युत फ्लक्स अलग होता है जो आप पीछे पढ़ चुके हो। ये क्या है, मैग्नेटिक फ्लक्स है, चुंबकीय फ्लक्स है, मैग्नेटिक फ्लक्स। तो देखो मैग्नेटिक फ्लक्स होता क्या है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स के बारे में आपको मालूम है, उसको मैं एक बार आपको पुनः दोहराता हूं विद्युत फ्लक्स को, कि जब हम कोई विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करते हैं या हमारे पास कोई आवेशित पिंड होता है, तो उस आवेशित पिंड से जो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस, विद्युत बल रेखाएं उससे जो बाहर निकलती हैं, उनमें जितनी बल रेखाएं अपने पृष्ठ पर लंबवत होती हैं, उन लंबवत बल रेखाओं की संख्या को हम क्या कहते हैं, विद्युत फ्लक्स कहते हैं। एग्जैक्टली उसी तरह से दोनों में कोई अंतर नहीं है, केवल वहां पर विद्युत बल रेखाओं की जगह हम यहाँ पर क्या कहेंगे, चुंबकीय बल रेखा कहेंगे। तो चुंबकीय बल रेखा का मतलब क्या है, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ जो फोर्सेस हैं। मान लो हमारे पास कोई चुंबक है और उस चुंबक से जो विद्युत बल रेखाएं निकल रही हैं, उन विद्युत बल रेखाओं में, सॉरी चुंबकीय बल रेखाओं में, क्योंकि यहाँ पर चुंबकीय फ्लक्स के बारे में बात कर रहे हैं, तो किसी चुंबकीय क्षेत्र में या किसी पोल से, चाहे नॉर्थ पोल हो चाहे साउथ पोल हो, उससे जो चुंबकीय बल रेखाएं निकल रही हैं और उनमें जितनी चुंबकीय बल रेखाएं अपने पृष्ठ पर लंबवत हैं, उनको हम क्या कहेंगे, मैग्नेटिक फ्लक्स कहते हैं। उसको इस तरह से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखो मान लो हम इस तरह से इमेजिन करते हैं, ये कोई मैग्नेटिक फ्लक्स है, मैग्नेटिक फील्ड है और इस मैग्नेटिक फील्ड से कुछ लाइंस ऑफ फोर्सेस ऐसे बाहर निकल रहे हैं। ये सपोज लाइंस ऑफ फोर्सेस है, ये ये आप देख रहे हो ये, और यहाँ पर मैं कुछ लाइंस ऑफ फोर्सेस यहाँ से अलग डायरेक्शन में निकाल देता हूँ, ये निकाल देता हूँ, ये निकाल देता हूँ, ये। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये जो ब्लू कलर से मैंने लाइन ड्रा किया है, ये क्या है, चुंबकीय फ्लक्स है। क्यों? क्योंकि ये अपने पृष्ठ पर लंबवत है, ये अपने पृष्ठ पर लंबवत है तो ये चुंबकीय फ्लक्स है और ये चुंबकीय फ्लक्स नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ कि किसी भी पृष्ठ से, किसी भी चुंबकीय क्षेत्र से या किसी भी चुंबकीय पृष्ठ से जो लंबवत बल रेखाएं बाहर निकलती हैं, उन बल रेखाओं की संख्या को हम क्या कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। ठीक है, मैग्नेटिक फ्लक्स कहते हैं। इस प्रकार से मैग्नेटिक, जैसे हम वहां पर रिप्रेजेंट करते हैं उसको किससे, फाई ई से रिप्रेजेंट करते हैं, और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं किससे, फाई बी से। तो चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या को हम फाई बी से रिप्रेजेंट करते हैं। ये हो जाएगा फाई और बी। फाई ई रिप्रेजेंट करते हैं विद्युत फ्लक्स को और फाई बी रिप्रेजेंट करते हैं चुंबकीय फ्लक्स को। तो फाई बी इक्वल टू होता है बी माने चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता इंटू ए, मतलब यहाँ पर इसके, इसका क्षेत्रफल, और इंटू कास थीटा या कास फाई, कास थीटा। तो फाई बी इक्वल टू होता है बी ए कास थीटा। ठीक है, बी ए कास थीटा, जहां पर बी क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है, ए क्या है, क्षेत्रफल है, और कास थीटा उनके बीच में बना कोण है क्षेत्र के साथ में। या इसको हम क्या लिख सकते हैं, चूंकि आपको पता है कि कास थीटा किस में आता है, डॉट प्रोडक्ट में आता है, तो इसको हम लिख सकते हैं बी डॉट ए। इस प्रकार से इसको हम लिख सकते हैं बी डॉट ए। ये फार्मूला आप याद रखना, ये कहलाता है चुंबकीय फ्लक्स। तो ये दोनों फार्मूला आपको याद रखना है। बाकी सब इलेक्ट्रिक फ्लक्स की तरह है। आपको कंडीशन मैंने बताया था कि फाई जीरो हो तो क्या होगा और फाई 90 डिग्री हो तो क्या होगा। ठीक है, तो क्या होता है देखो यहाँ पर सबसे पहले इसमें हम कंडीशन देखें, नोट या कंडीशन ही कहें इसको अपन।
इसके कंडीशन, तो सबसे पहला कंडीशन क्या है, जब फाई क्या है जीरो डिग्री हो। जब फाई जीरो डिग्री होता है तो फाई के जीरो होने पर क्या हो जाएगा, कास जीरो वन होता है। तो कास जीरो वन होने के कंडीशन में क्या हो जाएगा, फाई बी इक्वल टू हो जाएगा B into A into cos zero, और उस कंडीशन में फाई बी जो है वह बी इंटू ए के बराबर होता है, मतलब उस समय फ्लक्स मैक्सिमम होता है। और दूसरा कंडीशन होता है यदि फाई नहीं सॉरी थीटा, हमने इसको थीटा लिया हुआ है, तो थीटा क्या है जीरो डिग्री, और थीटा यदि 90 डिग्री हो, थीटा यदि 90 डिग्री हो तो थीटा 90 डिग्री होने के कंडीशन में फाई बी क्या हो जाएगा, फ्लक्सों की संख्या क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से ध्यान में रखना कि पृष्ठ के साथ बनाया गया कोण जीरो हो, मतलब वो क्या हो, उसके समानांतर हो, तो समांतर होने के कंडीशन में फ्लक्सों की संख्या मैक्सिमम होता है, समांतर होने के कंडीशन में फ्लक्सों की संख्या मैक्सिमम होता है, और परपेंडिकुलर होने के कंडीशन में फ्लक्सों की संख्या मिनिमम होता है, जीरो होता है, क्योंकि कास 90 जीरो होता है। ओके, तो यह है फ्लक्सों की संख्या। कोई प्रॉब्लम यहां तक आपको समझ में आ गया? तो बी ए कास थीटा इसका फार्मूला है, ये आप नोट कर लो। जीरो पर मैक्सिमम ध्यान रखना और 90 पर मिनिमम याद रखना। ठीक है, यहाँ पर आप ब्रैकेट में लिख भी लो, ये इसका मैक्सिमम वैल्यू देता है और यह इसका मिनिमम वैल्यू देता है, ये मैक्सिमम ये मिनिमम वैल्यू देता है। नेक्स्ट, विद्युत चुम्बकीय प्रेरण, Electomagnetic Induction, ये तो मैंने आपको चैप्टर की स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन में बताया ही। हम सीधा चलते हैं फैराडे के एक्सपेरिमेंट पर। विद्युत चुम्बकीय प्रेरण संबंधी फैराडे का प्रयोग, विद्युत चुम्बकीय प्रेरण संबंधी फैराडे का प्रयोग, यही वह महान प्रयोग है जिसके बारे में मैं आपको स्टार्टिंग में डिस्कस कर रहा था कि इस प्रयोग के द्वारा ही हमको इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन के बारे में पता चला। एक्चुअल में इनके इसके बारे में कहा जाता है, बुक्स में पढ़ने को मिलता है, मेरे पास बहुत से लिटरेचर है इस पर, कि फैराडे ने सोचा, थोड़ा ध्यान से सुनना मेरी बात, फैराडे ने सोचा कि ऑर्स्टेड ने यह बताया है, पहले हम ऑर्स्टेड के प्रयोग पर एक बार पुनः विचार करें जो पीछे चैप्टर पर हमने पढ़ा था। ऑर्स्टेड नामक साइंटिस्ट ने यह बताया था कि मान लो अपने पास कोई धारावाही चालक है, अपने पास मान लो कोई ये धारावाही चालक है, और इस धारावाही चालक पर हम जब धारा प्रवाहित करते हैं, इस पर हम जब धारा प्रवाहित करते हैं तो इसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। ये ऑर्स्टेड ने बताया था।
इसको हम पढ़े हैं धारा के चुंबकीय प्रभाव में ऑर्स्टेड के प्रयोग में, ये आप सबको पता है। तो फैराडे ने जब इस नियम को पढ़ा, जब फैराडे ने इस नियम को पढ़ा कि भाई ऑर्स्टेड ने यह बताया है, ये ऑर्स्टेड ने प्रयोग करके बताया है, बाद में बायो सेवर्ट ने बताया, यह कंप्लीट चैप्टर हम पढ़ चुके हैं, गतिमान आवेश तथा क्षेत्र। तो ऑर्स्टेड के प्रयोग में यह बताया गया कि किसी चालक पर धारा प्रवाहित करने पर उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। ये बात फैराडे ने पढ़ा। तो उसके वाइस वर्सा मतलब उसके ठीक उल्टा उन्होंने सोचा, क्योंकि आपको पता है कि साइंस में हर एक्शन का अपोजिट एक्शन रिएक्शन होता है, वाइस वर्सा प्रोसेस होता है, उसके विपरीत दिशा में भी कार्य होता है। तो फैराडे ने सोचा कि यदि हम, अब ध्यान से सुनना मेरी बात, ऑर्स्टेड ने बताया धारा प्रवाहित करने पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। फैराडे ने सोचा कि यदि हम चुंबकीय क्षेत्र निर्मित कर दें, यदि हमारे पास चुंबकीय क्षेत्र पहले से हो और उसमें यदि किसी चालक को लाया जाए तो धारा उत्पन्न होना चाहिए। जब धारा चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न कर सकता है तो चुंबकीय क्षेत्र भी धारा उत्पन्न कर सकना चाहिए। ये छोटी सी बात को फैराडे ने पकड़ा और ये आगे चल के इतना बड़ा एक्सपेरिमेंट हुआ जिसका मैंने आपको जिक्र स्टार्टिंग में किया कि आज जिस इलेक्ट्रिसिटी को हम यूज़ कर रहे हैं, जिस इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से हम ये क्लास कर पा रहे हैं, आप मुझे देख पा रहे हो, आप मुझे पढ़ पा रहे हो, वो सब इसी फैराडे के प्रयोग से हुआ। माने आप समझ सकते हो कि वास्तव में फैराडे का एक्सपेरिमेंट कितना इंपॉर्टेंट था। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक बार कहा था कि अल्बर्ट आइंस्टाइन को father of the modern physics कहा जाता है। आपको मालूम है कि अल्बर्ट आइंस्टाइन को आधुनिक भौतिकी का पिता कहा जाता है क्योंकि उन्होंने सेमीकंडक्टर्स और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पर काम किया, उसके बाद पूरी भौतिकी की दिशा बदल गई। लेकिन अल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक बार कहा था कि एक्चुअल में father of the modern physics Michael Faraday को कहा जाना चाहिए, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी के प्रोडक्शन के बिना ये जो मैं काम किया वो पॉसिबल ही नहीं था। बिल्कुल सही बात है, यदि इलेक्ट्रिसिटी नहीं होता तो सेमीकंडक्टर किस काम के, फिर हमारे सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस किस काम के, किसी काम के नहीं थे। तो अल्बर्ट आइंस्टाइन ने बहुत पोलाइटली ये बात बोला था कि एक्चुअल में मैं फादर ऑफ मॉडर्न physics नहीं हूँ, फादर ऑफ मॉडर्न physics आधुनिक भौतिकी के पिता तो माइकल फैराडे को कहा जाना चाहिए। और बहुत सही बात है वो, यहाँ पर आपको समझ में आएगा। तो माइकल फैराडे ने ये बात सोचा कि भाई यदि हम चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न कर दें और उसमें चालक लाएं तो धारा उत्पन्न होना चाहिए। और ये एक बहुत मज़ेदार बात है, पेशेंस के इससे बड़ा, इससे बड़ा उदाहरण नहीं हो सकता, धैर्य का इससे बड़ा उदाहरण नहीं हो सकता कि माइकल फैराडे के बारे में कहा जाता है कि इन्होंने 12 ईयर तक, कई बुक में ये पढ़ने को मिलता है अपने को कि इन्होंने लगभग 12 ईयर तक, 12 साल तक ये प्रयोग किया।
बारह साल तक बोला जाता है कि माइकल फैराडे बारह साल तक एक छोटे से कमरे में छोटा सा प्रयोगशाला बना के दिन रात उसमें लगे रहे, ट्वेल्व ईयर तक। सोचो, वैज्ञानिकों के बारे में कहा जाता है कि उनमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होता है वो उनके अंदर धैर्य होता है, पेशेंस होता है। वैसे लाइफ में सक्सेस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वालिटी यही है, मैं भी इस बात को मानता हूँ। यदि आपके अंदर पेशेंस नहीं है तो आप बड़ा अचीवमेंट नहीं पा सकते, क्योंकि बड़ा अचीवमेंट पाने के लिए आपको बार बार ट्राई करना पड़ेगा। कई बार आप फेलियर होंगे, कई बार आप असफल हो जाएंगे, और यदि आप उस असफलता के टाइम में आप अपना पेशेंस खो दिया कि बस अब मेरे से नहीं होगा, तो हो सकता है जिस चीज़ को पाने के लिए बस थोड़ा सा बचा हो वो आप उससे आप वंचित रह जाएंगे। क्योंकि वाटर को वेपोराइज होने के लिए 99 डिग्री के बाद ओनली 1 सेल्सियस डिग्री का ज़रूरत होता है। ये पेशेंस का ये एग्जाम्पल है। वाटर 99 डिग्री तक पेशेंस के साथ में इंतजार करता है कि मेरा टेम्परेचर 93, 94, 95, 96 होते जाएगा तो 100 में मैं वेपोराइज्ड होऊंगा। एग्जैक्टली इसी तरह से माइकल फैराडे ने पूरे पेशेंस के साथ 12 साल तक प्रयोग किया। तो इनका पेशेंस ही था, इनका धैर्य ही था, जिसके कारण ये इस एक्सपेरिमेंट में सफल हुए। तो 12 साल तक उन्होंने प्रयोग किया और कहा जाता है कि एक दिन वो बहुत परेशान होकर अपने पूरा डिवाइस उन्होंने जो बनाया था उसको उठा के फेंक दिया, पटक दिया। पूरा डिवाइस जो बनाया था उसको पकड़ा और उठा के फेंक दिया। तो जैसे उन्होंने अपने डिवाइस को थ्रो किया, फेंक फेंका, तो उसके सर्किट में उन्होंने जो गैल्वानोमीटर लगाया था, उसके सर्किट में उन्होंने एक धारामापी लगाया था। भाई धारामापी क्यों लगाया रहा होगा? उन्होंने एक धारामापी लगाया था। आप समझ सकते हैं धारामापी क्यों लगाया गया होगा, क्योंकि वो करंट का उत्पादन कर रहे थे और करंट का उत्पादन करने के लिए हमको सबसे इंपॉर्टेंट डिवाइस क्या है, गैल्वानोमीटर। यही तो बताएगा कि धारा का उत्पादन हुआ। गैल्वानोमीटर तो फैराडे के प्रयोग से पहले बन चुका था, ये हमने धारा के चुंबकीय प्रभाव में पढ़ा है गैल्वानोमीटर, धारामापी। तो गैल्वानोमीटर लगा के अपने सर्किट में वो रखे थे, क्योंकि जब भी मेरे सर्किट में करंट प्रोड्यूस होगा, डेवलप होगा, तो मेरा गैल्वानोमीटर ही तो बताएगा। जब उसका नीडल हिलेगा तो मुझे पता चलेगा कि धारा का उत्पादन भाई हो रहा है। तो इसलिए उन्होंने अपने सर्किट में ये लगा के रखा था गैल्वानोमीटर। तो जिस दिन वो परेशान होकर पूरे डिवाइस को पक-, पकड़ के फेंक दिया, तो अचानक उनका ध्यान गैल्वानोमीटर के तरफ गया कि भाई गैल्वानोमीटर का नीडल तो आगे बढ़ रहा है, फेंकने पर आगे बढ़ रहा है। तो फैराडे ने सोचा कि 12 साल तक तो मैं सब कुछ किया था, फेंका नहीं था किसी दिन। ये एक नया प्रयोग हो गया कि तरह तरह से प्रयोग करके देखा मैं 12 साल तक, लेकिन पूरे डिवाइस को पकड़ के फेंका नहीं था किसी दिन। तो आप समझ सकते हैं कि जब फेंके तो गैल्वानोमीटर में विक्षेप उत्पन्न हुआ, तो उन्होंने पूरे डिवाइस को कलेक्ट किया। उन्होंने पूरे डिवाइस को फिर उठाया, सिस्टमेटिक किया और सोचना शुरू किया कि फेंकने पर कौन सी नई घटना हुई जो इतने दिनों तक मैं नहीं किया था।
तो उन्होंने उस बात को पकड़ा कि फेंका तो क्या हुआ। तो उन्होंने सोचा जब मैं डिवाइस को फेंका तो डिवाइस में पूरे मेरे सर्किट में जो कॉयल था और मैग्नेट था उनके बीच में गति हुई, उनके बीच में गति हुई, कॉयल कहीं और गया, मैग्नेट कहीं और गया, तो मैग्नेट और कॉयल के बीच में जो गति हुई शायद हो सकता है उसी कारण विद्युत का उत्पादन यहाँ पर हुआ होगा। ऐसा उन्होंने अपने दिमाग में ये बात सोचा और फिर इस प्रयोग को उन्होंने सिस्टमेटिक किया। दैट मीन्स उन्होंने कुंडली और चुंबक के बीच में आपेक्षिक गति कराना प्रारंभ किया और धारा उत्पादन करने में वो सफल रहे। इस प्रकार से हम यहाँ पर पढ़ेंगे इनके एक्सपेरिमेंट में कि विद्युत चुम्बकीय प्रेरण संबंधी फैराडे का नियम क्या था। तो चलिए यहाँ पर हम एक सर्किट बनाएं पहले और इस सर्किट में इनके प्रयोग को हम समझते हैं। देखिए तो उन्होंने किस तरह का सर्किट बनाया था और उसमें क्या-क्या घटना हुई, ये मैं आपको एक सर्किट के हेल्प से समझा रहा हूँ। देखो ये है एक सिस्टमेटिक सर्किट में बना दूं पहले, फिर आपको मैं बताता हूं उसको, ठीक है। ये सर्किट मैं पहले बना लूं और फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं सर्किट को कंप्लीट। ये है कॉयल, ये कॉयल है और यहाँ पर उन्होंने लगा के रखा है गैल्वानोमीटर, और ये जो आप देख रहे हैं वो एक चुंबक है, मान लो इसका नॉर्थ पोल है और ये इसका साउथ पोल है। इस तरह से उन्होंने अरेंजमेंट बनाया था, बहुत छोटा सा, बहुत छोटा सा डिवाइस बनाया था उन्होंने। अब यहाँ पर क्या है, ये जो आप डिवाइस देख रहे हो इसमें उन्होंने सिर्फ क्या किया, इस चुंबक को उन्होंने तेजी से कुंडली की तरफ मूव कराया। तेजी से जब इस चुंबक को उन्होंने कुंडली की तरफ गति कराया तो जैसे कुंडली रखा है और चुंबक को जब तेजी से कुंडली की तरफ लाया गया तो उन्होंने क्या देखा कि इस गैल्वानोमीटर में विक्षेप उत्पन्न होने लगा। ये उन्होंने देखा। यही काम उनको फेंकने के दौरान ऑब्जर्व हुआ था कि जब मैं फेंका तो कुंडली और कॉयल के बीच, इस मैग्नेट के बीच में आपेक्षिक गति हुआ। तो जब मैग्नेट को पास लाया गया तो यहाँ पर क्या होता है, धारा में, गैल्वानोमीटर में विक्षेप उत्पन्न होता है। अब उन्होंने क्या किया, इस प्रयोग को तरह तरह से करके दोहराया। क्या किया, अब वो मैग्नेट को वापस लेके गए। तो जब वो मैग्नेट को वापस लेके गए, ऐसा नहीं कि लाने बस से धारा उत्पन्न हुआ, जब वो मैग्नेट को कॉयल से दूर लेके जाते हैं तो मैग्नेट को कॉयल से दूर लेके जाने पर भी उसमें धारा उत्पन्न हुआ।
लेकिन उसमें गैल्वेनोमीटर के विक्षेप की दिशा बदल गई। पहले मान लो चुंबक को लाने पर मान लो उसमें दाईं ओर का विक्षेप हो रहा था, तो चुंबक को ले जाने पर उसमें जो विक्षेप है वो बाईं ओर होने लगा, तो विक्षेप का दिशा उसमें बदल गया। उसके बाद फिर उन्होंने इस प्रयोग को और कई तरीके से किया। क्या किया? मैग्नेट को स्थिर रख दिया और कुंडली को गति कराया। भाई चुंबक को स्थिर रख दिया और कुंडली को गति कराया, तब भी गैल्वेनोमीटर में विक्षेप उत्पन्न हुआ। तो इस प्रयोग को उन्होंने बहुत प्रकार से बदल बदल के देखा। कुंडली में फेरों की संख्या को बदल दिया, मान लो उसमें 10 फेरे थे, उसको 20 कर दिया। तब उन्होंने देखा कि गैल्वेनोमीटर में तेजी से विक्षेप उत्पन्न हो रहा है। उन्होंने चुंबक के स्ट्रेंथ को चेंज, चेंज किया, मतलब चुंबक को शक्तिशाली किया। तो जब उन्होंने चुंबक को पावरफुल किया, शक्तिशाली किया, तो धारा मापी में विक्षेप बढ़ गया। उन्होंने गति को चेंज किया, जब धीरे लाते थे तो कम धारा उत्पन्न होता था, जब तेजी से लेके आते थे तो अधिक मात्रा में धारा उत्पन्न होता था, मतलब गैल्वेनोमीटर का विक्षेप अधिक होता था। इस प्रकार से उन्होंने इस प्रयोग को बहुत तरीके से करके देखा और हर बार पाया कि दोनों के बीच में गति कराने से धारा उत्पन्न हो रहा है। ये है फैराडे का एक्सपेरिमेंट। और इस प्रयोग को करने के बाद उन्होंने जो नियम दिया, जिसको फैराडे के नियम से जाना जाता है, और ये इस चैप्टर का पहला क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में प्रायः इस चैप्टर में टोटल 4 या 5 क्वेश्चन हैं और ये मान के चलो कि हर क्वेश्चन हर साल आने के लिए एनी टाइम तैयार है। एनी टाइम आप कोई गेस नहीं कर सकते कि ये नहीं आ सकता उसको पढ़ लूँ। हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हर बात इंपॉर्टेंट है और इसका बेसिक कॉन्सेप्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है आगे पढ़ने के लिए, ठीक है। ये, ये मैं पहले बताया हुआ हूँ, इसलिए इस पर ज़्यादा डिस्कस मैं नहीं किया। इसमें कास क्यों लिया गया है, इसको मैंने इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर में पढ़ाया है, जहां पर मैंने गास का प्रमेय पढ़ाया, वहां से एक बार आप उसको देख सकते हो। लेकिन अभी तो मैं बता दूं, चूंकि आप यहाँ पर आपका क्वेश्चन है, आपकी जिज्ञासा है, तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं क्यों लिया गया। ध्यान से सुनना। देखो ये क्या है, बल रेखाओं की संख्या है। यहाँ पर मैं एक कंपोनेंट्स लेता हूँ, थोड़ा ध्यान से समझना, फिर ऐसे समझ में नहीं आएगा। मैं एक और फिगर बनाता हूँ उसका, इसी फिगर में बनाऊँ तो कंफ्यूज हो जाओगे। चलिए मैं यहाँ पर एक और फिगर इसका बनाता हूँ। ये मान लो ये चुंबकीय क्षेत्र है और इस चुंबकीय क्षेत्र में सपोज मैं यहाँ पर एक रेखा लिया, ये जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को प्रदर्शित करता है, ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को प्रदर्शित करता है। और यहाँ पर मैंने एक लंब खींच लिया, ये इस पर लंब है, थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। ये यहाँ पर लंब है, और ये क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की दिशा है, बी की दिशा है। और मान लो अभी ये बी जो है यह लंब के साथ में मान लो थीटा कोण बना रहा है। ये जो चुंबकीय क्षेत्र है वह मान लो पृष्ठ पर खींचे गए लंब के साथ में थीटा कोण बना रहा है। क्लियर यहां तक? अब मैं क्या चाहता हूं कि मैं बी का दो घटक चाहता हूं। किसी भी सदिश राशि का घटक निकाला जा सकता है। यहां पर यह वेक्टर क्वांटिटी है, तो वेक्टर क्वांटिटी का क्षैतिज घटक और लंब घटक निकाला जा सकता है। तो यहाँ पर यदि हम इसके घटक निकालें तो यहाँ पर इसके दो घटक निकलेंगे। देखो कौन कौन से दो घटक निकलेंगे, मैं इसको ग्रीन कलर से आपको रिप्रेजेंट करके बता रहा हूँ। एक घटक ये निकलेगा और दूसरा घटक ये निकलेगा जो डॉटेड लाइन से ऊपर मैं बना रहा हूँ। ये ये दो घटक इसके निकलेंगे। अब इन घटक का मान क्या होगा, ध्यान से समझना। ये चूंकि थीटा के पास है, ये थीटा के पास है, तो बी का ये घटक हो जाएगा बी कॉस थीटा, और ये वाला जो घटक हो जाएगा वो हो जाएगा बी साइन थीटा, ये बी साइन थीटा हो जाएगा। और चुंबकीय फ्लक्स का मतलब होता है लंबवत बल रेखा। लंबवत बल रेखा को हम चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं, अभी मैंने आपको पढ़ाया है। तो यहां पर देखो ये लंब है और लंब की दिशा में बी का जो घटक है वह बी कॉस थीटा है, ना कि बी साइन थीटा। इसलिए यहां पर फार्मूला में क्या लिया जाता है, कॉस थीटा लिया जाता है। ये बी के साथ में लिया गया है cos theta, B into cos theta, B cos theta लिया गया है। ओके, बी कॉस थीटा घटक ही क्यों लिया? तो बी कॉस थीटा घटक लेने के पीछे कारण यह है कि बी कॉस थीटा ही क्या है, लंब घटक है, ये लंबवत घटक है। और लंबवत बल रेखाओं की संख्या को ही हम क्या कहते हैं, फ्लक्स कहते हैं, इसलिए हमने इसको लिया और बी साइन थीटा को हम नहीं ले सकते। ये इसका रीजन है, यह मैंने इलेक्ट्रिसिटी पढ़ाते समय भी बताया था। ओके, क्लियर सबको ये बात? एक बार आप इसको नोट डाउन कर लो। क्लियर ना सभी को? और कोई डाउट किसी को? हाँ, एक चीज ध्यान में रखना, जितने स्टूडेंट हमारे क्लास को नए ज्वाइन किए हैं, नए आ रहे हैं, वो सब सभी को रिलेशन है कि प्रीवियस वीडियो को आप एक बार रिवाइज कर लो। और अभी तो हम आपको पूरा वन साइड भी दे रहे हैं, अभी हम प्रीवियस क्लास के पूरा, तो आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा। सिंगल सीटिंग में, एक या दो सीटिंग में आप पूरे चैप्टर को रिवाइज कर सकते हो। और मेरा आपको सजेशन है, मेरा सिलेबस बहुत प्रॉपर, आ, स्पीड से चल रहा है। बिल्कुल हम नवंबर, बिल्कुल हम नवंबर में कोर्स कंप्लीट कर देंगे। अक्टूबर नवंबर में हमारा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, और अक्टूबर में हो सकता है, अक्टूबर लास्ट में, नवंबर दिसंबर से हम रिवीजन स्टार्ट कर देंगे। रिवीजन रिवीजन रिवीजन, इतना रिवीजन करेंगे कि आपको मैं पूरा physics हंड्रेड परसेंट तैयार करा दूंगा। प्लस प्रॉपर आप क्लास में बने रहना।
क्लास गैप करोगे, क्लास एब्सेंट करोगे तो नहीं हो पाएगा। चलिए, तो ये प्रयोग मैंने आपको समझाया, फैराडे का प्रयोग, और ये प्रयोग में आपने कंप्लीट समझ लिया कि चुंबक और कुंडली के बीच में जब गति होती है तभी विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है या विद्युत धारा का उत्पादन होता है। ठीक है, maths भी चलेगा प्रियंका, maths चलेगा एक दो रोज में maths का क्लास बिल्कुल स्टार्ट करने वाला, हो सके तो कल से ही क्लास हो मिलेगा आपको maths का। ठीक है, आप चिंता मत करिए। तो यहाँ पर क्या है फ्लक्सों, अब अब यहाँ सवाल ये उठता है कि इसका कारण क्या है। अब भाई वैज्ञानिक तो केवल प्रयोग नहीं करते, वैज्ञानिक प्रयोग करने के बाद उसका कारण भी बताते हैं कि भाई इस तरह से विद्युत वाहक बल उत्पन्न क्यों हुआ होगा। तो फैराडे ने विद्युत वाहक उत्पन्न होने का कारण बताया और उसी कारण को, विद्युत वाहक बल उत्पन्न होने के कारण को ही उन्होंने अपने नियम के रूप में बताया, जिसको हम आगे पढ़ेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, इसका कारण है फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन। इसीलिए हम पहले फ्लक्स पढ़े। फ्लक्सों की, कभी आपको ये पूछा जाए कि विद्युत वाहक बल उत्पन्न क्यों होता है, तो फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन के कारण, फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन, फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन के कारण ही यहाँ पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। होता क्या है, फैराडे ने यह बताया कि जैसे हम क्या करते हैं, मैग्नेट को प्लास पास लेके आते हैं तो इसमें जो चुंबकीय बल रेखाएं हैं, ये देखो, ये चुंबकीय बल रेखाएं हैं जो किसी चुंबक के नॉर्थ पोल से निकल रही हैं। तो जब हम इस चुंबक को तेजी से आगे की ओर लाते हैं तो चुंबक को तेजी से आगे की ओर लाने पर यह फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है, और ये फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन ही, फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन के कारण ही विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, ऐसा उन्होंने बताया। अब चाहे चुंबक को कुंडली के पास लाओ, गति हम यहाँ तीन प्रकार से कर सकते हैं, ध्यान से सुनना। कुंडली स्थिर है, हम चुंबक को लेकर आ रहे हैं, तब भी विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। चुंबक स्थिर है, हम कुंडली को उसके पास लेके आ रहे हैं, तब भी विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। और दोनों गति करें तो भी विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। यहाँ पर एक मेरे ध्यान में एक एग्जाम्पल आ रहा है, तो मैं आपको उस एग्जाम्पल को समझा रहा हूं, उसके बाद हम इसके नियम पर बात करेंगे, आप ध्यान से सुनना। आपने देखा होगा कि जब हम बाइक स्टार्ट करते हैं, आजकल तो हमारे 90% बाइक, 90 क्या 100% बाइक सेल्फ स्टार्टर वाले हैं, जिसमें बैटरी लगा होता है और सेल्फ दबाने से गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, बाइक स्टार्ट हो जाता है। लेकिन कभी सेल्फ खराब हो जाए, बैटरी खराब हो जाए, तो आप गाड़ी को किक मार के पुश करके स्टार्ट करते हो। या पहले के टाइम में, कुछ साल पहले जब सेल्फ स्टार्टर वाले बाइक नहीं आए थे, उस समय हम लोग क्या करते थे, किक मार के ही गाड़ी स्टार्ट करते थे। हम लोगों ने तो मैक्सिमम टाइम अपने स्टूडेंट लाइफ में हम लोगों ने जब भी बाइक चलाया तो हम लोगों ने गाड़ी को किक मार के ही स्टार्ट किया।
सेल्फ वाले तो अभी आए हैं। खासकर बुलेट जैसे बाइक को स्टार्ट करना तो एक आर्ट होता था, एक कला होता था। आजकल तो बुलेट भी सेल्फ स्टार्ट वाले आते हैं, पहले बुलेट सेल्फ स्टार्ट वाले नहीं आते थे। तो बुलेट के बारे में कहा जाता था कि जो बुलेट को स्टार्ट कर लिया वो उसको चला लेगा, क्योंकि उसको स्टार्ट करना ही एक बहुत बड़ा टेक्निक था। उस पर ज़्यादा डिस्कस मैं नहीं करूंगा, मेरा लेक्चर थोड़ा डाइवर्ट हो जाएगा। लेकिन बुलेट को स्टार्ट करने का अपना एक टेक्निक था, जिसमें सामने एम्पियर मीटर लगा होता था, उस एम्पियर मीटर को प्लस माइनस में सेट करके किक मारना होता था। यदि आप एम्पियर मीटर को प्रॉपर सेट किए बिना किक मार दिए तो उसमें रिवर्स किक इतना उल्टा आता था कि यदि कोई अच्छी पर्सनालिटी का आदमी ना हो तब पैर फ्रैक्चर हो जाएगा, इतना रिवर्स किक आता था उसका। अब तो ऐसा नहीं है, अब तो सेल्फ स्टार्ट करो गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। तो वो किक मारने वाले गाड़ी की स्टार्ट करने का मैकेनिज्म क्या है ये मैं आपको समझा रहा हूँ। उसमें एक्चुअल में होता क्या है, मैं यहाँ थोड़ा सा रफ डायग्राम बना के आपको समझा रहा हूँ कि जो किक मारते हैं, जहां पर हम पैर से किक मारते हैं वहां पर क्या होता है, इस तरह का एक सिस्टम होता है, ऐसा एक ड्रम बना होता है, सिलेंड्रिकल ड्रम बना होता है, वहां पर स्फेरिकल ड्रम बना रहता है, और उसमें ये जो ड्रम देख रहे हो उसके अंदर में यहाँ पर ये इलेक्ट्रिक कॉइल लगे रहते हैं, ये कॉइल, ये कॉइल। इसीलिए जब ये कॉइल स्टार्ट हो जाता है या कॉइल खराब हो जाता है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। तो ऐसा उसमें कॉइल लगा रहता है और कॉइल के साथ इसके आउटसाइड में इसमें छोटे छोटे मैग्नेट लगे रहते हैं। जैसे यहाँ पर मान लो ये मैग्नेट है, ये मैग्नेट है, ये मैग्नेट है, ऐसा मैग्नेट लगा रहता है, ये सब मैग्नेट लगा रहता है। अब हम लोग क्या करते हैं, जैसे ही गाड़ी को किक मारते हैं, पुश करते हैं, जैसे ही पैर से उसको पुश करते हैं तो पुश करने पर ये मैग्नेट मूव होता है, क्योंकि हमारे पैर के पुश करने से उसको उस सिस्टम का जो मैग्नेट, जैसे मैं हाथ को बना रहा हूँ ऐसा, ये मेरा वाला हाथ कॉइल है और ये क्या है, मैग्नेट है। तो जैसे हम पैर से पुश करते हैं तो ये क्या होता है, इसमें मूव होता है। तो जैसे ही मूव होता है तो दोनों के बीच में आपेक्षिक गति होती है, जो कि फैराडे ने बताया था। तो जैसे ही दोनों के बीच में आपेक्षिक गति होती है तो वहां पर जो वायर निकला होता है इससे, आपने देखा होगा, फिर इसमें वायर निकला रहता है जो स्पार्क प्लग में जाता है, स्पार्क प्लग में, तो यहाँ पर फिर स्पार्किंग होता है, आपने देखा होगा। फिर वहां पर स्पार्किंग होती है और स्पार्किंग के बाद फिर पेट्रोल बर्न होता है और इंजन स्टार्ट होता है। इस प्रकार से यहाँ पर देखो, इस प्रकार से यहाँ पर आप देख रहे हो कि जो मैग्नेट और कॉइल के बीच में रिलेटिव वेलोसिटी है, जो मैग्नेट और कॉइल के बीच में आपेक्षिक गति है, वास्तव में वही चीज, वास्तव में वही चीज क्या है, विद्युत उत्पादन का कारण है, विद्युत उत्पन्न होने का कारण है। तो आज जो हम बड़े-बड़े डायनेमो बनाते हैं, टरबाइन बनाते हैं, पावर प्लांट बनाते हैं, वो सब जगह क्या होता है, वो सब जगह डायनेमो में यही चीज होता है। आगे के चैप्टर में जब आपको जब जनरेटर पढ़ाया जाएगा, डायनेमो पढ़ाया जाएगा, तो आपको ये बात बताया जाएगा। इसलिए मैं आपको अभी से बोल रहा हूँ कि फैराडे के नियम को ध्यान से आप समझो। जब तक आपको फैराडे का नियम ध्यान से समझ में नहीं आएगा वो आगे समझ में नहीं आएगा। दूसरा, समझ में आने के साथ साथ ये एंजॉय करने का टॉपिक है।
physics को आप इंजॉय करो, physics को आप उसको उसकी फील करो कि महसूस करो कि हाँ भाई ऐसा हो रहा है। ऐसे एग्जाम्पल आपके ब्रेन में होने चाहिए। ऐसा रट्टा मारने का चीज़ नहीं है क्या है रट्टा मार लिए, फैराडे का प्रथम नियम यह है, फैराडे का द्वितीय नियम यह है, और जाके परीक्षा में लाके उसको लिख दिया। फैराडे का नियम आपको याद तो करना ही है, लेकिन उसकी पूरी आपको फीलिंग होनी चाहिए, उसका एक्सपीरियंस होना चाहिए कि भाई यहाँ इस कारण से विद्युत उत्पन्न हो पा रहा है। क्लियर? चलिए, तो मेरे ख्याल से आपको नियम समझ में आ गया होगा। अब हम इनके नियम को पढ़ते हैं जो कि एग्जाम में आना है। एक्सपेरिमेंट एग्जाम में नहीं आता, एग्जाम में आता है इनका नियम। तो फैराडे ने अपने नियम में क्या बताया, देखो फैराडे का विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का नियम, फैराडे का विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का नियम, Faraday's law of electromagnetic induction, Faraday's law of electromagnetic induction, ये बहुत है इंपॉर्टेंट है। इन्होंने दो नियम दिया। पहला नियम दिया जो कि मैं कई बार अभी रिपीट कर चुका, क्या, जब किसी बंद परिपथ के, क्योंकि यहाँ पर सर्किट को बंद होना जरूरी है। सर्किट को बंद होना क्यों जरूरी है? क्योंकि आपको मालूम है कि विद्युत वाहक बल का अस्तित्व बंद परिपथ में ही होगा। आप सर्किट को कहीं से कट कर देंगे, सर्किट को ओपन कर देंगे तो विद्युत वाहक बल का वहां कोई रोल नहीं है। तो किसी बंद परिपथ में जो फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है, उन्हीं फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन के कारण विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, ये फैराडे ने बताया। तो नियम को आपको पॉइंट टू पॉइंट याद करना है, वैसे सुनते सुनते याद हो जाता है और इस तरह से आपको एग्जाम में लिखना है। एक बार मैं रीड करता हूं, मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है। जब कभी किसी बंद परिपथ के बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उस परिपथ में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। उसका अस्तित्व उस समय तक रहता है जब तक कि चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। मैंने फैराडे ने क्या बोला, ये बात मैं आपको पहले यहाँ पर पढ़ा चुका कि फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन ही विद्युत वाहक बल उत्पन्न होने का कारण है। तो फैराडे ने अपने प्रथम नियम में क्या कहा, ध्यान से सुनो। जब कभी कुंडली और चुंबक के बीच में आपेक्षिक गति होती है तो किसी बंद परिपथ में फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है और इसी फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन के कारण विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। और यह तभी तक होता है जब तक फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है। मतलब मैग्नेट और कॉइल के मोशन में को आपने रोक दिया तो उसके बाद विद्युत वाहक बल उत्पन्न नहीं होगा। फैराडे ने बोला कि भाई ये काम लगातार चलना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक बार गति कराया और रोक दिया और उसके बाद विद्युत वाहक बल उत्पन्न होना चाहिए, ऐसा नहीं। लगातार गति हो, माने जब तक फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होगा तभी तक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, और जैसे ही फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होना बंद होगा तो विद्युत वाहक बल उत्पन्न होना बंद हो जाएगा। ओके, तो ये है फैराडे का प्रथम नियम। अब, अब उन्होंने अपने द्वितीय नियम में इसका गणितीय रूप दिया कि भाई फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन कितना होगा। द्वितीय नियम में उन्होंने बताया कि फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होगा तो कितना विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। तो फैराडे ने अपने द्वितीय नियम में क्या बताया कि फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन की दर प्रेरित विद्युत वाहक बल के समानुपाती होता है, मतलब E proportional to d phi by D T, E proportional to d phi by D T. ये कहलाता है फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन की दर, फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन की दर प्रेरित विद्युत वाहक बल के बराबर होता है। यहाँ पर E क्या है, विद्युत वाहक बल है, और ये क्या है, d phi by D T, फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन के दर। तो दूसरा नियम क्या बताया भाई फैराडे ने? फैराडे ने अपने दूसरे नियम में बताया कि फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन की दर प्रेरित विद्युत वाहक बल के समानुपाती होता है। यदि हम इसको और एल्जेब्रिक लैंग्वेज में लिखें, मैं जनरली कैलकुलस को ज़्यादा पसंद करता हूं क्योंकि बहुत शॉर्टकट और बहुत क्लियर होता है, तो इसको ऐसा भी लिखा जा सकता है E proportional to phi two minus phi one, मतलब फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन बटे समय, ऐसा भी लिखा जा सकता है। Phi two minus phi one मतलब बाद में फ्लक्सों की संख्या ऋण प्रारंभिक फ्लक्स, तो फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन हो गया और समय का भाग देंगे तो दर हो गया। तो फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन, फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन की दर प्रेरित विद्युत वाहक बल के समानुपाती होता है। इसको आगे हम यदि सॉल्व करें तो आगे इसको सॉल्व करने पर दैट इंप्लाइज क्या लिखा जा सकता है, E इक्वल टू, यदि हम यहाँ पर विद्युत वाहक बल के लिए जो कांस्टेंट होता है उसको इकाई ले लें तो वन मान लिए, तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा और minus d phi by D T, यह होता है फ्लक्सों की संख्या परिवर्तन की दर equal to minus d phi by D T. यहाँ पर माइनस साइन इसलिए यूज किया गया है क्योंकि वह उसका विरोध करता है, आगे हम लेंज के नियम में इसको पढ़ेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर माइनस साइन यूज किया है। इस फार्मूला का इस तरह से यूज होता है। एक छोटा सा मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूं जो बोर्ड एग्जाम में कई बार इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है या पूछा गया है। यदि phi equal to two T square plus three T plus five हो तो t बराबर दो सेकंड में उत्पन्न विद्युत वाहक बल होगा। ऐसा क्वेश्चन कई बार बोर्ड में पूछा गया है, इवन NEET में इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है। तो उत्पन्न विद्युत वाहक बल होगा, जेई के हिसाब से तो बहुत सरल प्रश्न हो जाता है।
NEET में और बोर्ड एग्जाम में इस लेवल के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। यदि phi equal to two T square plus three T plus five हो तो टी बराबर दो सेकंड में विद्युत वाहक बल का मान कितना होगा। चलिए कैलकुलेट करिए, आप लोग को डिफ्रेंशिएशन आता है, कितना होगा देखो। अब चूंकि ये फार्मूला है तो हमको मालूम है यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, E इक्वल टू लिखेंगे d by d t of phi. तो फाई का वैल्यू यहाँ पर क्या है, two T square plus three T plus five, two T square plus three T plus five, ये हो जाएगा d by d t of two T square plus three T plus five. इसको हम अवकलन करें तो टू सामने आके गुणा हो जाएगा, ये फोर टी हो जाएगा और प्लस थ्री टी का वन हो जाएगा, फाइव का जीरो हो जाएगा। अवकलन आपको आता है, या जितने भी स्टूडेंट को गणितीय अवधारणा में प्रॉब्लम है वो हमारे प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट में जाके विद्युत वाहक बल क्या है प्रीतम, अरे बाप रे, विद्युत वाहक बल क्या है जानना है तो धारा विद्युत का पहला चैप्टर को आप पढ़ो, धारा विद्युत का पहला चैप्टर को पढ़ो। मैंने कंप्लीट एक वीडियो में सिर्फ ये पढ़ाया है कि विद्युत वाहक बल क्या है, ठीक है। अश्लेषा इलेवन, ठीक, बहुत लोग आंसर दे रहे हैं, दिव्यांश, प्रियंका, ठीक, वेरी गुड। तो कितना हो जाएगा फोर टी प्लस थ्री, ये हो गया प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान। लेकिन समय कितना बोला है, टू सेकंड, तो टू सेकंड टाइम को यहाँ पर पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा देखो, t equal to two second पर क्या हो जाएगा, E बराबर four into two plus three, that means eight plus three that equal to eleven volt. तो इलेवन वोल्ट क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से देखो यहाँ पर माइनस साइन यूज नहीं करना, ये माइनस साइन को यूज नहीं करना है, ये तो केवल क्या बताता है, विरोधी बल है ये बताता है। माइनस साइन को यूज मत करना आंसर में, माइनस इलेवन वोल्ट नहीं हो सकता, ठीक है, इलेवन वोल्ट होगा उसका आंसर। माइनस वहां पर उसकी प्रकृति को बताता है, उसकी प्रवृत्ति को बताता है कि वह उस कारण का विरोध करता है जिसके कारण वो उत्पन्न होता है। ये हम कल के क्लास में पढ़ेंगे लेंज का नियम। जैसे आज हमने फैराडे का नियम पढ़ा, कल के क्लास में हम पढ़ेंगे लेंज का नियम। तो लेंज के नियम में उसको आपको कंप्लीट एक्सप्लेन किया जाएगा। तो ये मैंने आज के क्लास में आपको फैराडे का एक्सपेरिमेंट बताया, बहुत मज़ेदार एक्सपेरिमेंट था उनका। मैं जाते जाते आपको एक छोटी सी स्टोरी शेयर कर दूं फैराडे के बारे में कि फैराडे ने जब ये एक्सपेरिमेंट किया, ये बहुत फेमस स्टोरी है और थोड़ा मोटिवेशनल भी है, ध्यान से सुनना। फैराडे ने जब ये एक्सपेरिमेंट किया और उन्होंने डिक्लेयर किया कि हम विद्युत धारा इस प्रकार से उत्पादन कर सकते हैं बहुत कम कास्ट में, देखो इसमें है ही क्या है, एक चुंबक है, कॉयल है, और बहुत कम कास्ट में हम लार्ज स्केल में इलेक्ट्रिसिटी डेवलप कर सकते हैं और इसको आम आदमी तक घरों में पहुंचाया जा सकता है, मतलब हर आदमी तक इसको हम पहुंचा सकते हैं। तो इन्होंने छोटा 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 कई जगह इसका डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए उन्होंने प्रोग्राम किया। मतलब बहुत सारे पब्लिक एक जगह इकट्ठा होते थे और एक जगह बहुत सारे पब्लिक इकट्ठा होने के बाद उसके इस डिमॉन्स्ट्रेशन को, मतलब इस प्रयोग को देखते थे।
तो एक बार उन्होंने एक बहुत बड़ा फंक्शन एक जगह हो रहा था, वहाँ पर बहुत पब्लिक वहाँ पर इकट्ठा थी इनके प्रयोग को देखने के लिए। तो फैराडे वहाँ पर आए और अपना छोटा सा डिवाइस लेके आए, बहुत छोटा सा व्यवस्था था उनका, और उन्होंने उसको घुमा के गति करा के एक छोटा सा बल्ब जला के लोगों को बताया कि भाई इस तरह से विद्युत धारा उत्पन्न होता है, देखो ये बल्ब जल रहा है। तो बिल्कुल दो मिनट का एक्सपेरिमेंट था, उन्होंने बताया, बोला कि बस भाई हो गया, लोग आए देखे और चले गए। तो एक महिला को, एक लेडीज को बहुत गुस्सा आया, उसको लगा कि इतना भीड़, इतना ये इन्होंने इसलिए किया कि बस दो मिनट के क्या बताया इन्होंने, उनको समझ में कुछ आया नहीं। तो वो महिला गुस्से से फैराडे के पास आई और उन्होंने फैराडे को बोला, इतने छोटे चीज को बताने के लिए इतना भीड़, इसमें क्या इसमें इसमें स्पेशल बात है भाई जिसके लिए आपने इतना इसका प्रोपोगंडा किया। तो फैराडे मुस्कुराए। उन्होंने वैसे जैसे मैं आपको स्टार्टिंग में बात किया, साइंटिस्ट में दो प्रॉपर्टी अनिवार्य रूप से रहेगा, आप चाहे हजारों साइंटिस्ट पर विचार कर लो। एक तो उसमें इनफाइनाइट पेशेंस होगा और उनको गुस्सा कम आएगा या नहीं आएगा। ये दो प्रॉपर्टी तो उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी ये रहेगा ही रहेगा। उसका कारण है पेशेंस नहीं रहेगा तो वो कोई बड़ा काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एक्सपेरिमेंट में फेलियर होना बहुत कॉमन चीज है। और दूसरा गुस्सा नहीं आना। गुस्सा नहीं आने का वजह क्या हो सकता है? यदि वो छोटे-छोटे बात पर गुस्सा होते रहे तो पेशेंस कैसे आएगा, क्योंकि पेशेंस वाले आदमी पर गुस्सा ज़्यादा नहीं होता है, क्योंकि फेलियर हो जाता है तो बोलते चलो ठीक है फिर से करता हूँ, तो गुस्सा भी कम आता है। फैराडे मुस्कुराए और बोले, उस लेडी के गोद में एक छोटा सा बच्चा था। फैराडे ने जवाब दिया कि आपके गोद में अभी ये जो बच्चा है, एग्जैक्टली मेरा एक्सपेरिमेंट अभी वैसा ही है। जब ये बच्चा बड़ा होगा, जवान होगा, तो कितना स्ट्रेंथ आएगा इसमें, ये एक्सपेरिमेंट में भी यही होने वाला है। और आज वो हमारे सामने है कि फैराडे के उस छोटे से एक्सपेरिमेंट का इतना बड़ा स्ट्रेंथ है कि आज हमारा जो पावर प्लांट बनता है, एनटीपीसी जो पावर प्लांट बनाता है, उसका बेसिक कॉन्सेप्ट आज भी फैराडे का रूल ही है। आप समझ सकते हो कि वो छोटा सा एक्सपेरिमेंट आज पावर प्लांट में चेंज हो चुका है। तो ये बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट था और इसको अल्बर्ट आइंस्टाइन के रोल मॉडल थे फैराडे, इसीलिए उन्होंने बोला था कि फादर ऑफ मॉडर्न physics तो माइकल फैराडे को कहा जाना चाहिए। ओके, फैराडे के नियम, कई बार हम इसको फैराडे लेंज लॉ भी बोलते हैं, क्योंकि वास्तव में लेंज का नियम फैराडे के नियम का ही आगे एक्सप्लेनेशन है, तो फैराडे लेंज लॉ भी कहा जाता है इसको। तो लेंज नामक साइंटिस्ट ने भाई क्या किया, लेंज नामक साइंटिस्ट ने क्या किया, जब फैराडे के नियम को उन्होंने पढ़ा कि कुंडली और चुंबक के बीच आपेक्षिक गति होती है तो फ्लक्सों, तो प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। तो बाद में इन्होंने एक्सप्लेन किया कि भाई प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा क्या होगी, किस प्रकार की उसकी गति, गति की दिशा होगी, इसके लिए उन्होंने आगे एक्सप्लेन किया और एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल दिया लेंज ने। वो क्या है, पहले हम उसको एक्सपेरिमेंटल समझ लें, इसके बाद हम उसके नियम के कथन पर बात करेंगे। तो यहाँ पर देखो, मान लो अपने पास एक कॉइल है, ये कुंडली है, दो चित्र बनाता हूं मैं और ये दूसरी कुंडली मैं यहाँ पर लेता हूं इस तरह से। ये कुंडली है और इस कुंडली के सामने, इस कुंडली के सामने मान लो ये कोई दंड चुंबक है। इस दंड चुंबक को हम, ये इसका नॉर्थ पोल है, ये इसका साउथ पोल है। तो लेंज ने अपने प्रयोग में क्या देखा कि जब हम इस कुंडली, इसको चुंबक को कुंडली के पास लेके आते हैं इस तरह से, जब इसके पास लेके आते हैं तो उन्होंने इसमें देखा कि धारा की दिशा क्या होती है। तो उन्होंने पाया कि इसमें धारा की जो दिशा है वह एंटी क्लॉकवाइज होती है, वामावर्त, एंटी क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज को हम हिंदी में क्या कहते हैं, वामावर्त कहते हैं। तो जब ना, ध्यान से सुनना, जब नॉर्थ पोल को पास लेके आते हैं तो नॉर्थ पोल को पास लाने पर इसमें बहने वाली धारा की दिशा एंटी क्लॉकवाइज होता है। और हमको परिनालिका के कॉन्सेप्ट से पता है, सोलेनाइड में हमने पढ़ा है कि किसी भी कुंडली में जब करंट का जो डायरेक्शन है वो एंटी क्लॉकवाइज होता है तो वह किस पोल की तरह बिहेव करता है। चलिए आप लोग आंसर दीजिए अपने चैट पर। जब किसी कुंडली में धारा की दिशा एंटी क्लॉकवाइज वामावर्त होता है तो वह किस पोल की तरह बिहेव करता है, according to concept of solenoid, किस पोल की तरह, किस पोल की तरह बिहेव करता है, बताइए, आंसर दीजिए। आपके चैट में देख रहा हूं आंसर में, कुछ लोग नॉर्थ, कुछ लोग साउथ। कैसा पढ़ा है आप लोगों ने? प्रीवियस कॉन्सेप्ट आपका क्लियर नहीं है, दैट मीन्स मैं तो याद रखने का ट्रिक्स भी बताया था आप लोगों को, मैंने आप लोगों को याद रखने का ट्रिक्स भी बताया था। क्या ट्रिक्स बताया था? ऐसा एन लिखो, ऐसा, ये नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करता है। जब कुंडली में धारा की दिशा, जब कॉयल में धारा की दिशा एंटी क्लॉकवाइज होता है तो उसका बिहेवियर नॉर्थ पोल की तरह होता है। ये हमने सोलेनॉइड के कॉन्सेप्ट में पढ़ा है, ठीक है। मैक्सिमम लोगों ने सही आंसर दिया, लेकिन कई लोग साउथ लिख रहे हो, ये बहुत गड़बड़ है, आप उसको ध्यान से समझो, एक बार और ध्यान से समझो, आज के बाद इसमें मिस्टेक नहीं होना चाहिए। जब किसी कुंडली में धारा प्रवाहित होने की दिशा एंटी क्लॉकवाइज होता है, ये एंटी क्लॉकवाइज है, तो वह नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करता है। ये देखो, ये एन लिखे हैं अपन, एन और एन में हम ऐसा एरो लगाए हैं, ये इसको याद रखने का तरीका है। क्लियर? और जब हम साउथ पोल को लेके आते हैं, एक और फिगर यहाँ पर हम बनाते हैं, ये मान लो एक चुंबक है और इसमें हमने क्या किया, साउथ पोल के हम, साउथ पोल है ये साउथ और ये नॉर्थ, यहाँ पर हम साउथ पोल को पास लेके आते हैं। तो लेंज ने क्या देखा कि साउथ पोल को लाने पर, साउथ पोल को लाने पर इसमें जो धारा बहने की दिशा है वह क्लॉकवाइज होता है, ये, ये क्लॉकवाइज होता है। और जब इसमें क्लॉकवाइज होता है, ये एंटी क्लॉकवाइज है, ये क्लॉकवाइज माने दक्षिणावर्त और ये वामावर्त, ये वामावर्त और ये दक्षिणावर्त, इस प्रकार से। तो यहां पर ये जो पोल है ये साउथ पोल की तरह बिहेव करता है, यह साउथ पोल की तरह बिहेव करता है। जब कुंडली में धारा बहने की दिशा एंटी क्लॉकवाइज होता है तो वह नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करता है, और जब कुंडली में धारा प्रवाहित होने की दिशा दक्षिणावर्त होता है तो वह साउथ पोल दक्षिण ध्रुव की भांति कार्य करता है। तो लेंज ने अपने प्रयोग में देखा कि जब हम नॉर्थ पोल को लाते हैं तो यह नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करता है, दैट मीन्स प्रतिकर्षण करता है। इसका सीधा मतलब है कि क्या करता है, ये प्रतिकर्षण करता है। और यहां पर भी जब हम साउथ पोल को लेके आते हैं तो ये साउथ पोल बन जाता है, और यहां पर भी क्या करता है, ये प्रतिकर्षण करता है। इसके बाद लेंज ने अपने प्रयोग को उल्टा किया। कैसे उल्टा किया अपने प्रयोग को? अब वो मैग्नेट को लेके दूर गए। जब मैग्नेट को हम दूर लेके जाते हैं इस तरह से, तो मैग्नेट को दूर लेके जाने पर, यहाँ पर एक छोटा सा फिगर मैं और बना देता हूँ, हालांकि आपको एग्जाम में आएगा क्वेश्चन तो इतना ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करना है, लेकिन यहाँ पर हम समझाने के लिए आपको पूरा आपको बता रहे हैं। अब हम मैग्नेट को क्या कर रहे हैं, दूर लेके जा रहे हैं। ये मैग्नेट है और यहाँ पर हम मैग्नेट को अब दूर लेके जा रहे हैं।
ये दूर लेके जा रहे हैं नॉर्थ पोल और साउथ पोल। यहाँ पर ये साउथ पोल है, ये नॉर्थ पोल है, मैग्नेट को दूर लेके जा रहे हैं। तो जब मैग्नेट को पास लाया गया तो इसमें धारा की दिशा एंटी क्लॉकवाइज था, लेकिन जैसे लेंज ने क्या किया, मैग्नेट को दूर मूव कराया तो यहाँ पर इसकी धारा की दिशा तुरंत बदल गया और ये क्लॉकवाइज हो गया। दैट मीन्स ये साउथ पोल बन गया दूर ले जाने पर। और इसको जब हम दूर लेके गए तो इसमें धारा की दिशा एंटी क्लॉकवाइज हो गया, दैट मीन्स ये नॉर्थ पोल बन गया, आकर्षण करने लगा। मतलब सेकंड केस में आप देख रहे हो तो यहाँ पर क्या हो रहा है, आकर्षण, यहाँ पर आकर्षण हो रहा है, यहाँ पर भी आकर्षण हो रहा है। तो दोनों केस में आप देखो इसमें क्या खास बात पता चला। अब पूरे एक्सपेरिमेंट का कंक्लूजन मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। नॉर्थ पोल को लाने पर नॉर्थ बन जाता है, दैट मीन्स प्रतिकर्षित करता है, बोलता है मत आओ मेरे पास। जब दूर लेके जाते हैं तो साउथ पोल बन जाता है, बोलता है मेरे से दूर मत जाओ। पास आता है तो बोलता है पास मत आओ, प्रतिकर्षित करता है। जब दूर लेके जाते हैं तो दूर लेके जाते हैं तो आकर्षित करता है, बोलता है दूर भी मत जाओ। बहुत अजीब कंडीशन में पास आने का भी विरोध और दूर जाने का भी विरोध। इस केस में भी देखो, साउथ को लाते हैं तो साउथ बन जाता है, प्रतिकर्षित करता है। साउथ को लेके जाते हैं तो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज होता है, आकर्षित करता है। ये पूरे प्रयोग को देखने के बाद, इस पूरे प्रयोग को स्टडी करने के बाद लेंज ने देखा कि भाई यहाँ पर तो बड़ी अजीब स्थिति है, कैसी कि लाते हैं तो भी विरोध और ले जाते हैं तो भी विरोध। तो उन्होंने इस पूरे एक्सपेरिमेंट को स्टडी करके टू द पॉइंट दो लाइन में इसका नियम दिया, जिसको हम लेंज का नियम कहते हैं। देखो कई बार लेंज का नियम व्याख्या सहित आता है, तो चार नंबर तीन नंबर का प्रश्न आएगा तो आपको नियम के साथ में पूरा ये फिगर बना के एक्सप्लेन करना पड़ेगा, जैसे मैंने यहाँ पर बनाया है, ऐसा फिगर बना के पूरा आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा तो आपको पूरा नंबर मिलेगा। आगे और मैं डिस्कस करूंगा कि इसमें क्वेश्चन कैसे आते हैं। तो लेंज का नियम क्या हो जाएगा, किसी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा इस प्रकार होती है कि वह उस कारण का विरोध करता है जिसके कारण वह स्वयं उत्पन्न होता है। कितना कॉमन लैंग्वेज में इसका रूल है। कैसा उन्होंने बोला, पास आ रहा है तो भी विरोध और उसी के कारण वो पैदा हो रहा है, उत्पन्न हो रहा है। दूर ले जा रहे हैं उसका भी विरोध, जबकि दूर ले जाने के कारण ही वो उत्पन्न हो रहा है। तो लेंज ने बोला कि वह उस कारण का ही विरोध करता है जिसके कारण वो स्वयं उत्पन्न होता है। एक बार और दोबारा बोलता हूं, ध्यान से सुनो, अभी आपको याद हो जाना चाहिए।
कि किसी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा, किसी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा इस प्रकार होती है कि वह उस कारण का विरोध करता है जिसके कारण वह स्वयं उत्पन्न होता है। यह कहलाता है लेंज का नियम। तो इसमें एक बहुत कॉमन क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि लेंज का नियम लिखो तथा उसकी व्याख्या करो। तो आप लेंज के नियम को यहाँ पर लिख दोगे जो अभी मैं बताया, और ये एक्सप्लेन कर दोगे। किसी एक फिगर को एक्सप्लेन करोगे वो पर्याप्त है, दूसरे को करने की जरूरत नहीं है, एक ही पर्याप्त होता है उसके एक्सप्लेनेशन के लिए। लेकिन मैंने आपको यहाँ पर डिटेल में समझाने के लिए सब तरह से आपको समझाया। ओके, तो कोई प्रॉब्लम किसी को इस पर, इस नियम को समझने में किसी को कोई प्रॉब्लम? टेंथ क्लास में कहाँ से पढ़ोगे, ये नियम टेंथ क्लास में नहीं होता भाई, लेंज का नियम आपको टेंथ क्लास में नहीं मिलेगा। ओके, अब इस पे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुकूल है। Lenz law follow the और obey the law of conservation of energy. यहां पर ये, ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा बार पूछा गया है। लेंज का नियम लिखो तथा स्पष्ट करो कि लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुकूल है। इस बात को हमको प्रूफ करना है। लेंज का नियम लिखो तथा सिद्ध करो कि लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुकूल है। तो कैसे इसको एक्सप्लेन करेंगे अपन? सबसे पहले तो हम समझ लें भाई ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या है, बचपन से पढ़ते आ रहे हो। ऊर्जा संरक्षण का नियम है ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती ना ही नष्ट की जा सकती। ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती ना तो नष्ट की जा सकती, केवल ऊर्जा का रूप ही बदलता है। Energy never can be created not destroyed. ना तो उसको उत्पन्न कर सकते हैं ना तो नष्ट कर सकते हैं, कि उसका स्वरूप बदलता है, उसका रूप बदलता है। मतलब पूरे ब्रह्मांड में ऊर्जा का मात्रा नहीं आती है, हमको मालूम है। तो लेंज का नियम कैसे उसको फॉलो कर रहा है, लेंज का नियम उसको कैसे फॉलो कर रहा है, यदि आपको एग्जाम में पूछे तो कैसे एक्सप्लेन करोगे? तो यहाँ पर देखो उसी एक्सप्लेनेशन को मैं एक बार पुनः आपको समझा रहा हूँ कि मान लो ये हमारा कॉयल है और कॉयल के सामने ये हमारा मैग्नेट है। अब ध्यान से समझना। और सपोज हमने नॉर्थ पोल को लाया, सपोज हमने नॉर्थ पोल को लाया, नॉर्थ पोल को लाने पर सपोज इस कुंडली में धारा प्रवाहित की दिशा एंटी क्लॉकवाइज हो गया ये, और इस प्रकार से यह नॉर्थ पोल बन गया। अभी मैंने आपको समझाया इसको। और यहां पर होने लगा प्रतिकर्षण, यहां पर प्रतिकर्षण। तो जब ये कुंडली में भी नॉर्थ पोल डेवलप हो जाएगा और नॉर्थ पोल को लाएंगे तो नॉर्थ पोल को प्रतिकर्षित करेगा, दूर दूर उसको ढकेलेगा। तो दूर ढकेलेगा तो भी हमको लेके आना है, क्योंकि फैराडे ने बताया था कि जब कभी कुंडली और कॉइल के बीच, कुंडली और चुंबक के बीच में आपेक्षिक गति होगा तभी विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, ये फैराडे ने बताया था। तो जब हम मैग्नेट को पास लेके आएंगे तो प्रतिकर्षित करेगा, तो इस प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध हमको यहाँ पर कार्य करना पड़ेगा। तो हमको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा पास लाने के लिए, इसको पास लाने के लिए हमको यहाँ पर करना पड़ेगा यांत्रिक कार्य। पास लाने के लिए हमको यांत्रिक कार्य करना पड़ेगा, मैकेनिकल वर्क करना पड़ेगा। और ये जो हम मैकेनिकल वर्क कर रहे हैं उसके रिपल्सन फोर्स के अगेंस्ट, उसके प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध ये जो हम यांत्रिक कार्य कर रहे हैं, मैकेनिकल वर्क कर रहे हैं, वही इसमें विद्युत ऊर्जा के रूप में, वही इसमें विद्युत ऊर्जा के रूप में परिवर्तित हो रहा है, इलेक्ट्रिक एनर्जी। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि यहाँ पर ऊर्जा का स्थानांतरण हो रहा है, मतलब जो यांत्रिक कार्य है या यांत्रिक ऊर्जा है वह विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो रहा है, मतलब ऊर्जा संरक्षण का नियम है, ऊर्जा यहाँ पर नष्ट नहीं हो रहा है। वो जो हम चुंबक को लाने के लिए जो हम कार्य करते हैं, जो हम मैकेनिकल वर्क करते हैं, वही मैकेनिकल वर्क, वही मैकेनिकल वर्क क्या होता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी के फॉर्म में चेंज होता है। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुकूल है। तो कभी भी आपको एग्जाम में आया तो इसको बिल्कुल अपने शब्दों में एक्सप्लेन करना है, कोई रट्टा नहीं मारना है आपको कि बिल्कुल ऐसा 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 है, रट लिया और बिल्कुल वैसे। आप एक नेचुरल लैंग्वेज में उसको एक्सप्लेन करो। तो क्या लिखोगे आप यहाँ पर इसके आंसर में कि जब किसी चुंबक को कुंडली के पास लाते हैं तो उसमें प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा इस प्रकार होती है कि वह उस कारण का विरोध करती है जिसके कारण वो उत्पन्न होती है, जिसके कारण प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध यांत्रिक कार्य करना पड़ता है, और यही यांत्रिक कार्य उस कुंडली में विद्युत वाहक बल के रूप में या विद्युत ऊर्जा के रूप में रूपांतरित होता है। इस तरह कहा जा सकता है कि लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुकूल है। देखो ये चैप्टर में थ्योरेटिकल पार्ट बहुत है, बहुत सारा थ्योरेटिकल पार्ट है, और थ्योरेटिकल पार्ट ज़्यादा होने के कारण कॉन्सेप्ट को समझना जरूरी है, और समझने के बाद आप उसको अपने लैंग्वेज में लिख सकते हो। ओके, तो कोई प्रॉब्लम किसी को यहाँ तक? कोई प्रॉब्लम किसी को? समझ में आ गया सबको? लेंज का नियम और लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुकूल है, बात भी समझ में आ गया। फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम, फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम, और उसके बाद हम पढ़ेंगे दाएं हाथ का नियम।
और फिर दोनों का हम तुलनात्मक रूप से स्टडी करेंगे। देखो ये नियम बहुत इंपॉर्टेंट है। ये नियम डायरेक्ट बोर्ड एग्जाम में पूछा जाए या ना पूछा जाए ये उतना महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण ये है कि इस नियम को पढ़ने के बाद जब हम न्यूमेरिकल्स में दिशा बताने का हमको जरूरत पड़ता है तो इस नियम को हम यूज करते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम। ऐसा एक बार मेरे उंगली के सिचुएशन को ध्यान से देखो, ये अंगूठा, फिर ये तर्जनी और ये मध्यिका या मध्यमा, ये तीनों को यदि हम परस्पर लंबवत इस तरह से फैलाएं तो इस नियम का कहना है कि अंगूठा बल की दिशा को या गति की दिशा को, बल माने गति, जिधर बल लगेगा उधर गति होगा, तो अंगूठा बल की दिशा को, तर्जनी क्षेत्र की दिशा को और मध्यमा जो होता है वह धारा की दिशा को प्रदर्शित करता है। बस यही फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम है। यहां पर हमने नियम को स्क्रीन पर लिखा भी हुआ है, देखो एक बार मैं रीड करके आपको सुना देता हूं। बाएं हाथ के अंगूठे, बाएं हाथ के अंगूठे, तर्जनी एवं मध्यमा को इस प्रकार फैलाओ कि वे परस्पर लंबवत हों। तीनों को इस प्रकार फैलाओ कि वे परस्पर लंबवत हो। अब यदि तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को एवं मध्यमा धन आवेश की गति की दिशा को प्रदर्शित करे तो अंगूठा आवेश पर लगने वाले बल की दिशा को प्रदर्शित करता है। क्लियर? तो यहां पर देखो मध्यमा क्या है, धारा की दिशा, धन आवेश की गति, और धन आवेश की गति मतलब धारा, आवेश की गति मतलब धारा ना, गति मतलब कंफ्यूज मत हो जाना आप, धारा की दिशा को प्रदर्शित करता है। यह है हमारे फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम। अब यहां पर सवाल ये उठता है कि कभी-कभी हमको इन उंगलियों के साथ में कंफ्यूजन हो जाता है, तो उसको मैं आपको एक याद रखने का तरीका बता रहा हूं। अंगूठा और तर्जनी और मध्यमा, ये तीनों में सबसे ज्यादा ताकत, पावर किसके पास है? आपको जब ज्यादा बल लगाना हो तीनों में तो निश्चित रूप से आप अंगूठे में लगाओगे। कोई पिन कहीं पर अंदर डालना हो, कहीं किसी चीज को पुश करना हो, तो हम अंगूठे का यूज करते हैं। तो अंगूठे का यूज करने से हम ज्यादा बल लगाते हैं। तो याद रखने का मैं टेक्निक बता रहा हूं, अंगूठा बल की दिशा को प्रदर्शित करता है क्योंकि अंगूठे में ज्यादा बल है, ऐसा आप समझ सकते हो। क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत बार स्टूडेंट क्या होते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, दूसरे उंगली में दूसरे को अटैच कर देते हैं। तो अंगूठा बल, तर्जनी क्षेत्र, जब हमको किसी दिशा को बताना होता है, किसी को बोलते हैं इधर देख, उधर देख, उसको देख, तो हम तर्जनी उंगली का उपयोग करते हैं। तो तर्जनी क्या है? क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करता है। अंगूठा बल की दिशा को, तर्जनी क्षेत्र की दिशा को, और ये जो मध्यमा होता है वह बच गया तीसरा धारा की दिशा या धन आवेश के गति की दिशा को प्रदर्शित करता है। ऐसा आप लिख सकते हो। ओके, ऐसा आप इसको याद कर सकते हो। अब हम देखें फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम। अब फ्लेमिंग ने बोला कि इसी चीज को यदि हम दाएं हाथ से प्रदर्शित करें, ऐसा, ये बाएं हाथ था, ये दाएं हाथ का, तो दाएं हाथ से यदि हम इसको प्रदर्शित करें तो कौन किसको प्रदर्शित करेगा, ये ध्यान से समझना। फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम कहता है कि दाएं हाथ का अंगूठा, तर्जनी व मध्यमा को इस प्रकार फैलाओ कि वे परस्पर लंबवत हों। दाएं हाथ के अंगूठा, तर्जनी व मध्यमा को इस प्रकार फैलाओ कि वे परस्पर लंबवत हों। तो अब, अब क्या होता है, अंगूठा चालक के गति की दिशा को, माने वही बल, एवं तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को। देखो तर्जनी नहीं बदलता, यहां भी क्षेत्र, यहां भी क्षेत्र, दोनों हाथ में वह क्षेत्र को प्रदर्शित करता है। तो मध्यमा प्रेरित धारा की दिशा को प्रदर्शित करता है, और मध्यमा देखो यहां भी धारा को, इसमें भी धारा, इसमें भी धारा। तो इस तरीके से बाएं हाथ का और दाएं हाथ का नियम होता है। अब यहां पर आप सोचोगे कि सर ये दो नियम बनाया गया, बाएं हाथ का दाएं हाथ का, तो दो क्यों बनाए, हम इसको कहां कहां पर कैसे यूज करते हैं? तो मैं आपको उसका तुलनात्मक एक चार्ट दे रहा हूं, और ये चार्ट आप बहुत अच्छे से तैयार करके रखना, ये आपको पूरा स्पष्ट कर देगा कि कौन क्या है। ये बहुत महत्वपूर्ण चार्ट है, इसको बहुत ध्यान से समझना। ये चार्ट क्या कहता है, इस नियम की सहायता से चुंबकीय क्षेत्र में स्थित धारावाही तार पर लगने वाले बल की दिशा ज्ञात करते हैं। मतलब फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम की सहायता से चुंबकीय क्षेत्र में स्थित धारावाही चालक पर बल की दिशा ज्ञात करते हैं, और इस नियम की सहायता से प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात करते हैं। दोनों में अंतर है भाई। इस नियम की सहायता से चुंबकीय क्षेत्र में स्थित धारावाही तार पर लगने वाले बल की दिशा, ये बल की दिशा निकालने का काम आता है, और ये प्रेरित धारा की दिशा निकालने का काम आता है। यह बल की दिशा निकालने का काम आता है, यह धारा की दिशा निकालने का काम आता है, यह ध्यान में रखना। दूसरा देखो, तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र को, मध्यमा विद्युत धारा को और अंगूठा गति की दिशा को प्रदर्शित करता है। इसको मैंने यहां पर लिख दिया है कि कौन क्या प्रदर्शित करता है, तो दूसरे पॉइंट से आपको नियम भी याद रह जाएगा कि कौन क्या प्रदर्शित करता है। और तीसरा है यहां पर, इस नियम का उपयोग दिष्ट धारा मोटर या धारा मापी में किया जाता है। मतलब जो डीसी मोटर होता है, इसका जो यूज है वो डीसी मोटर में किया जाता है और इस नियम का उपयोग जनरेटर में किया जाता है। जनरेटर मतलब डायनेमो, डायनेमो में यूज किया जाता है। तो ये बात महत्वपूर्ण है कि बाएं हाथ का नियम का यूज हम जनरली मोटर में करते हैं और दाएं हाथ का नियम हम जनरली जनरेटर में करते हैं। तो मेरे ख्याल से डिफरेंस आपको समझ में आ गया होगा। और ये है फ्लेमिंग के बाएं हाथ। तो मैंने तुलनात्मक चार्ट भी आपको प्रोवाइड करा दिया ताकि आपको ये बात क्लियर रहे कि हम किसकी सहायता से क्या ज्ञात करते हैं। ठीक, इसका आप एक स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए अब हम पढ़ते हैं स्वप्रेरण। अब हम यहाँ पर पढ़ते हैं स्वप्रेरण कि स्वप्रेरण क्या है। इस चैप्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक सेल्फ इंडक्शन। देखो, प्रेरण होना मतलब प्रेरित होना, किसी की सहायता से किसी चीज में कुछ उत्पन्न होना प्रेरण कहलाता है। और स्व मतलब स्वयं से प्रेरित होना। जैसे हम बोलते हैं ना, हम इसको थोड़ा सा ह्यूमन बीइंग पर, माने इंसान पर हम इसको अप्लाई करके देखें तो हमारे जीवन में भी प्रेरणा दो प्रकार से मिलती है। एक प्रेरणा मिलती है स्वयं से, मतलब उसके लिए हमको कहीं जाने सीखने, जिसको आत्मज्ञान बोलते हैं। जैसे भगवान बुद्ध को आत्मज्ञान की प्राप्ति हो गई, इसके लिए उनको जाके कहीं पर पढ़ने लिखने का जरूरत नहीं पड़ा, उनको ज्ञान अपने से मिल गया। उसी तरह से इलेक्ट्रिसिटी में होता है, मैं भी आपको बताता हूं, लेकिन मैं थोड़ा सा उसको आपके दिमाग में डाल दूं उसका मीनिंग क्या है। तो स्वप्रेरण का मतलब होता है स्वयं से ज्ञान प्राप्त कर लेना। और दूसरा हम पढ़ेंगे अन्योन्य प्रेरण, जिसको इंग्लिश में कहेंगे म्यूचुअल इंडक्शन। म्यूचुअल इंडक्शन का मतलब होता है किसी और की सहायता से ज्ञान प्राप्त करना। जैसे हमने किसी को देखा, सीखा, किसी से कुछ समझा, वो म्यूचुअल इंडक्शन कहलाता है। तो साइंस में भी यहां पर इलेक्ट्रिसिटी में इंडक्शन दो तरह का होता है। एक होता है सेल्फ इंडक्शन, स्वप्रेरण, और दूसरा होता है म्यूचुअल इंडक्शन, अन्योन्य प्रेरण। अब इसको हम एक प्रैक्टिकल डिमॉन्स्ट्रेशन की सहायता से समझ सकते हैं, एक प्रयोग की सहायता से समझ सकते हैं। और यहाँ पर हम उस प्रयोग को समझेंगे तो अपने आप ही समझ में आएगा। तो सबसे पहले आप प्रयोग को समझो। तो मैं एक इसके लिए एक सर्किट बना रहा हूँ। ये सर्किट डायग्राम आप बहुत ध्यान से समझना। ये सपोज हम कुछ यहाँ पर इस तरह से अरेंजमेंट बना रहे हैं।
ये मान लो एक कॉइल है, ये हमने एक कॉइल लगाया, यहाँ पर हमने एक बैटरी लगा दिया, सपोज ये बैटरी है प्लस माइनस, और इसके बाद हमने क्या किया, यहाँ से एक कनेक्शन लिया और यहाँ पर हमने लगा दिया एक बल्ब। ये बल्ब लगाया है यहाँ पर, ये बल्ब है, और यहाँ पर हम एक लगा देते हैं की। की तो लगाना जरूरी है, जहाँ बैटरी लगेगा वहाँ तो भाई की लगेगा ही लगेगा। ये सर्किट आप देखो, अब इस सर्किट में एक प्रयोग किया गया। किस तरह से प्रयोग किया गया कि जैसे ही हम यहां पर स्विच ऑन किए तो स्विच ऑन करने पर हुआ क्या, ये बल्ब जलने लगा, ये बल्ब जलने लगा। स्विच ऑन करने पर बल्ब रोशनी देने लगा, बल्ब जलने लगा। अब यहां पर देखो, जैसे ही हम स्विच ऑफ किए, आपको अपने डेली लाइफ में, प्रैक्टिकल लाइफ में ये बात पता होगा कि स्विच ऑफ करने पर बल्ब तुरंत बंद हो जाता है, बल्ब तुरंत बुझ जाता है। ये बात आपको पता है। आप अपने घर में स्विच ऑफ करते हो तो स्विच ठीक से ऊपर के तरफ दबा भी नहीं रहता और बल्ब बुझ जाता है, अंधेरा हो जाता है। लेकिन यहां पर वैज्ञानिकों ने क्या देखा कि जैसे ही हम ये स्विच ऑफ करते हैं, जैसे ही हम ये स्विच ऑफ करते हैं तो स्विच ऑफ करने पर यहां पर जो बल्ब जल रहा था वो थोड़ी देर बाद बंद हुआ, थोड़ी देर बाद बुझा, मतलब कुछ देर तक और जला। तो वैज्ञानिकों ने सोचा भाई जब हम इलेक्ट्रिसिटी उसमें देना बंद कर दिए तो भी ये बल्ब क्यों जल रहा था, तो क्या कारण है कि उसके बाद भी ये बल्ब जल रहा था। तो उसका उन्होंने कारण खोजा कि ऐसा क्या हुआ होगा। तो कारण ये पता चला उसका कि जैसे हम इलेक्ट्रिसिटी इसमें पास करते हैं तो केवल बल्ब जलता नहीं, बल्कि यहाँ पर इस कॉइल के कारण चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न होता है। और हम इस चैप्टर में यही पढ़ रहे हैं कि किसी कुंडली में धारा प्रवाहित करने से उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। ये बात आस्टेड ने बताया, आप यही पढ़ रहे हो। तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न होता है, लेकिन जैसे हम स्विच ऑफ करते हैं, ध्यान से सुनना, जैसे ही हम स्विच ऑफ करते हैं तो बैटरी से करंट सप्लाई होना तो बंद हो जाता है, बैटरी से करंट सप्लाई होना बंद हो जाता है, लेकिन यहाँ पर ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स है, ये मैग्नेटिक फ्लक्स यहाँ पर बना रहता है, मतलब ये मैग्नेटिक फ्लक्स यहाँ पर रहते हैं।
वो थोड़ी देर बाद वहाँ से हटते हैं। मैग्नेटिक फ्लक्स को वहाँ से हटने में थोड़ा सा टाइम लगता है। इस प्रकार से जब मैग्नेटिक फ्लक्स यहाँ से हटते हैं तो फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है। और फैराडे ने यही बात बताया था कि जब फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होगा तो प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। इस प्रकार से इस बात को एक्सप्लेन किया गया कि फ्लक्सों के हटने से यहाँ पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, जिसके कारण ये बल्ब कुछ देर तक और जलता है। इस प्रकार से यहाँ पर किसी कुंडली में अपने स्वयं के कारण विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाने की घटना को हम क्या कहते हैं? स्वप्रेरण कहते हैं। किसी चालक में स्वतः से विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाने की घटना को हम स्वप्रेरण कहते हैं। ओके, ये कहलाता है सेल्फ इंडक्शन। अब इसका हम कुछ मैथमेटिकल रिलेशन देखते हैं। चूंकि हमको यहाँ पर पता है कि फ्लक्सों की संख्या जो होता है वह प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है, आई के समानुपाती होता है। इस प्रकार से जो फ्लक्सों की संख्या है वह धारा के समानुपाती होता है। जितना अधिक धारा हम प्रवाहित करेंगे फ्लक्सों में उतना अधिक परिवर्तन होगा। दैट इंप्लाइज, आगे इसको यदि हम सॉल्व करें तो सॉल्व करने पर फाई इक्वल टू, यहाँ पर एक कांस्टेंट का मल्टीप्लाई करेंगे और ये हो जाएगा phi equal to L into I. यहाँ पर माइनस साइन भी यूज कर सकते हैं क्योंकि लेंज ने बताया था यह उस कारण का विरोध करता है जिसके कारण उत्पन्न होता है, वो केवल दिशा बताने के लिए नहीं लिखोगे तो भी गलत नहीं है। तो ये जो L यूज किया गया है यहाँ पर, देयरफॉर L इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, फाई अपान आई, और इस L को कहा जाता है स्वप्रेरण गुणांक। इस I का, इस L का नाम है स्वप्रेरण गुणांक, इस I का नाम है स्वप्रेरण गुणांक, कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्शन या सेल्फ इंडक्शन कोफिशिएंट कहा जाता है। इसको थोड़ा सा और हम एक्सप्लेन करें तो किस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं। देखो ये जो रिलेशन हमको मिला है इसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं। चूंकि फाई इक्वल टू होता है L इंटू आई, अब इसको हम क्या करते हैं, t के सापेक्ष अवकलन करते हैं, t के सापेक्ष अवकलन। तो t के सापेक्ष यदि इसको अवकलन किया जाए तो ये हो जाएगा d phi by d t equal d by d t of L into I. तो d by d t of L into I ये हो जाएगा। दैट इंप्लाइज, अभी हमने पढ़ा है प्रीवियस क्लास में कि d phi by d t मतलब फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन विद्युत वाहक बल के बराबर होता है, इसलिए हम इसको d phi by d t को ई कह सकते हैं। तो E equal to L constant है, उसको हमने बाहर कर दिया तो ये हो जाएगा डी आई बटे डी टी। तो E इक्वल टू हो जाएगा L इंटू डी आई बटे डी टी, और ये कहलाता है विद्युत वाहक बल के लिए फार्मूला। यह सेल्फ इंडक्शन है और यह बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे हम इस पर और डिटेल स्टडी करेंगे। पहले हम सेल्फ इंडक्शन और म्यूचुअल इंडक्शन आपको समझा दें, उसके बाद फिर हम अगले क्लास पर इस पर इसके फार्मूला वगैरह भी और देखेंगे, ठीक है। चलिए इतना आप देख लीजिए। ओके, अगला टॉपिक है हमारा अन्योन्य प्रेरण। आज का हमारा टॉपिक यही है, स्वप्रेरण और अन्योन्य प्रेरण। तो भाई अन्योन्य प्रेरण क्या होता है? मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, अन्योन्य, अन्य के कारण मतलब किसी दूसरे के कारण। जब किसी एक कुंडली में किसी दूसरे कुंडली की सहायता से विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है तब हम उसको अन्योन्य प्रेरण कहते हैं। ओके, क्या बोला मैंने? जब किसी एक कुंडली में किसी दूसरी कुंडली के कारण प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है तब हम उसे अन्योन्य प्रेरण कहते हैं, एक के कारण दूसरे में। तो इसको भी हम सर्किट डायग्राम की सहायता से समझेंगे। तो यहां पर हम बना लेते हैं एक डायग्राम। देखो इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है सर्किट, इसलिए सर्किट आपको अच्छे से बनाना भी आना चाहिए और जो मैं समझाता हूं वो अच्छे से समझ में आना भी चाहिए। चलिए तो यह सर्किट डायग्राम में हम बना दें। यहाँ पर हम एक कॉइल बनाएंगे, यहाँ पर एक दूसरा कॉइल बनाएंगे, यहाँ पर बैटरी लगाएंगे, यहाँ पर हम रियास्टेट लगाएंगे। क्या रोल होता है रियास्टेट का भी आपको समझाते हैं। और यहाँ पर हम लगा देंगे गैल्वानोमीटर ताकि हमको पता चले कि धारा प्रवाहित हो रही है कि नहीं। गैल्वानोमीटर का मैं जगह पहले फिक्स कर दूं, ये गैल्वानोमीटर है। इसके बाद देखो यहाँ पर कॉइल, एक कॉइल ये है कुंडली और दूसरी कुंडली है ये उसके पास में। यहाँ पर हमने लगा दिया एक बैटरी और यहाँ पर हम लगा दे रहे हैं एक रियोस्टेट। रियोस्टेट को हम हिंदी में धारा नियंत्रक कहते हैं और धारा नियंत्रक मतलब करंट को कंट्रोल करने वाला डिवाइस, ये आर एच धारा नियंत्रक। इस तरह से ये एक सर्किट है। अब इसके वर्किंग को ध्यान से समझना, क्योंकि स्वप्रेरण और अन्योन्य प्रेरण की जो घटना है वह कंप्लीटली डिमॉन्स्ट्रेशन पर बेस्ड है, इस प्रदर्शन, प्रायोगिक प्रदर्शन पर बेस्ड है, यहीं से हमको समझ में आता है, ठीक है। तो अब ये काम कैसे करता है सुनो ध्यान से। हम यहां से बैटरी को ऑन करते हैं, बैटरी में की भी लगा दूं भाई, तब तो ऑन ऑफ करेंगे।
जैसे हम स्विच ऑन करते हैं तो स्विच ऑन करने पर क्या होता है, इस कुंडली के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है और यह कुंडली भी इसके क्षेत्र में होता है। दूसरे नंबर का कुंडली जो इस सर्किट में आपको देख रहा है वह भी उसके चुंबकीय, पहले कुंडली में धारा प्रवाहित करने से वह चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न किया, यह अपना चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न किया, लेकिन दूसरी कुंडली भी तो उसी क्षेत्र में उपस्थित है, तो दूसरी कुंडली भी उसी क्षेत्र में उपस्थित है। और यहाँ पर यदि हम रियास्टेट की सहायता से यहाँ पर धारा को कम ज्यादा करें, रियास्टेट मतलब हिंदी में बोलते हैं धारा नियंत्रक, और हम उसकी सहायता से, एक्चुअल में वो वेरिएबल रजिस्टर होता है, मतलब वो परिवर्तनशील प्रतिरोध है, और उसके मान को जब हम कम ज़्यादा करते हैं तो इसके मान को कम ज़्यादा करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, धारा के मान में परिवर्तन होगा। और हमको मालूम है कि फाई क्या होता है, प्रोपोर्शनल टू आई होता है। मतलब जब हम धारा के मान में परिवर्तन करेंगे तो धारा के मान में परिवर्तन करने से फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होगा। और फैराडे ने बताया था कि जब कभी फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होगा तो वहां पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। इस प्रकार से दूसरी कुंडली में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, जिसको हम गैल्वानोमीटर के विक्षेप की सहायता से ऑब्जर्व कर सकते हैं। ओके, इस प्रकार से यहाँ पर देखो कि एक कुंडली में धारा प्रवाहित करने पर उसके पास के दूसरे कुंडली पर विद्युत वाहक बल का उत्पन्न हो जाना ही अन्योन्य प्रेरण कहलाता है। एक्चुअली में ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी के बेस पर ट्रांसफार्मर बनाया गया। जब हम आगे के चैप्टर में ट्रांसफार्मर पढ़ेंगे तो दोबारा हम आपको याद दिलाएंगे कि अन्योन्य प्रेरण की घटना किस प्रकार से होती है। आप अभी से ध्यान रखना कि ट्रांसफार्मर इसी सिद्धांत पर कार्य करता है, इसीलिए ट्रांसफार्मर में प्राइमरी कॉइल होता है और सेकेंडरी कॉइल होता है। वहां पर मैं और आपको और बहुत डिटेल में समझाऊंगा कि किस तरह से वहां पर वर्क करता है। हालांकि ट्रांसफार्मर को हम अल्टरनेटिंग करंट में यूज करते हैं और यहाँ पर मैं बैटरी लगाया हूँ, डीसी करंट लगाया हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अन्योन्य प्रेरण केवल डीसी करंट में उत्पन्न होता है, एसी करंट में ऑटोमेटिकली होता है। लेकिन चूंकि मैं अभी आपको एसी करंट नहीं पढ़ाया हूँ, आगे के चैप्टर में है, तो मैं बहुत ज़्यादा उधर नहीं जा रहा हूँ। आपको मैं अभी से याद दिला देता हूँ, या आप मुझे याद दिलाना ट्रांसफार्मर पढ़ाते समय कि सर म्यूचुअल इंडक्शन को एक बार और आपको अच्छे से बता दो। हालांकि आपको याद नहीं दिलाना पड़ेगा, फिर भी इससे मुझे पता चलेगा कि आप लोग को ध्यान में है कि नहीं, ये पता चलेगा, मुझे तो नो डाउट रहेगा। तो यहाँ पर देखो अन्योन्य प्रेरण, यहीं पर मैं आपको बता देता हूं कि ये ट्रांसफार्मर का सिद्धांत है, इसी सिद्धांत पर ट्रांसफार्मर काम करता है, ठीक है। तो ये हो गया अन्योन्य प्रेरण। एक बार रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनना। किसी कुंडली पर धारा प्रवाहित करने पर उसके पास में स्थित किसी दूसरी कुंडली पर विद्युत वाहक बल का उत्पन्न हो जाना अन्योन्य प्रेरण कहलाता है। इस तरह से स्वप्रेरण में एक कॉइल चाहिए और अन्योन्य प्रेरण में दो कॉइल चाहिए। स्वप्रेरण केवल एक कॉइल से संभव हो सकता है और अन्योन्य प्रेरण के लिए दो कॉइल चाहिए होते हैं, ठीक है, तो यह ध्यान रखना। अब इसमें भी हम मैथमेटिकल डेरिवेशन कर लें तो फाई प्रोपोर्शनल टू आई होता है, बाकी काम बिल्कुल वैसी का वैसी है। ये हो जाएगा फाई इक्वल टू, अब यहाँ पर हम लिखेंगे m into I, that implies यहाँ पर m इक्वल टू हो जाएगा m equal to phi upon I, ये हो जाएगा। और यहाँ पर m क्या है, म्यूचुअल इंडक्शन कोफिशिएंट है। जैसे मैंने आपको बताया, जैसे मैंने आपको पीछे बताया कि यहाँ पर L क्या है, स्वप्रेरण गुणांक, वैसे यहाँ पर M क्या है, अन्योन्य प्रेरण गुणांक है। यह है अन्योन्य प्रेरण गुणांक, अन्योन्य प्रेरण गुणांक, यह है अन्योन्य प्रेरण गुणांक। इस प्रकार से ये फाई प्रोपोर्शनल टू आई से हमको ये रिलेशन मिल गया। और यहां से यदि हम इसको चाहें तो और डिफरेंशिएट करके हम इसको शो कर सकते हैं। और किस तरह से देखो, ये phi equal to M I, phi equal to M I, इसको मैं डिफरेंशिएट कर दूं तो क्या होता है, d phi by d t equal to d by d t of m into I, that implies d phi by d t को हम ई लिख सकते हैं, एम को मैं बाहर कर दूं तो एम इंटू क्या हो जाएगा, d I by d t, तो m d I by d t, ये इसका फार्मूला होगा। यह माइनस साइन को मैंने नहीं लिखा है, चाहो तो लिख भी सकते हो, नहीं भी लिखोगे तो चलेगा। ओके, क्लियर, यहां तक समझ में आ गया सबको? तो ये है स्वप्रेरण और अन्योन्य प्रेरण, इसका डिफरेंस भी आपको चार्ट बना के लिख लेना है। तो आज का टॉपिक हम यहीं तक पढ़ते हैं। अभी मैं छोटे-छोटे पार्ट में आपको इसको पढ़ा रहा हूं ताकि एक-एक टॉपिक रेगुलर आपका अच्छे से तैयार होता जाए। एक या दो लेक्चर और चाहिए इसमें, इसके बाद ये चैप्टर आपको बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। मैं पहले ही आपको ये बात डिस्कस कर चुका हूं कि यह चैप्टर आगे के टॉपिक का बेस है। अगला हमारा चैप्टर प्रत्यावर्ती धारा है और प्रत्यावर्ती धारा का जो टॉपिक है, प्रत्यावर्ती धारा का जो टॉपिक है वो कंप्लीटली इसी पर बेस्ड है, ठीक है, कंप्लीट इसी पर बेस्ड है। अभी इस, इस टॉपिक में, इस चैप्टर में बहुत से टॉपिक आपको पढ़ाने हैं, वो सब मैं आगे वन बाय वन रामकृष्ण अभी सब मैं पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। तो आगे के चैप्टर पर ये सब मैं पढ़ाने वाला हूँ। यहाँ तक कोई डाउट हो तो आप मेरे को पूछो। स्वप्रेरण, अन्योन्य प्रेरण, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम और फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक किसी को?
चलिए, तो सेल्फ इंडक्शन, म्यूचुअल इंडक्शन आपके परीक्षा में आ रहा है, इसमें अंतर लिखने को आ रहा है या फिर दोनों में सेपरेट सेपरेट क्वेश्चन आ रहा है, ये आप श्योर रहो कि स्वप्रेरण अन्योन्य प्रेरण आपके क्वेश्चन पेपर में आ रहा है। ठीक है, गतिक विद्युत वाहक बल, गतिक विद्युत वाहक बल हमने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा कि जब कभी चुंबक और कुंडली के बीच में आपेक्षिक गति होती है तो फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है, जिसके कारण प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब हम किसी चालक तार को, जब किसी चालक तार को हम किसी चुंबकीय क्षेत्र में गति कराते हैं तो उसमें कितना विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, ये हमको देखना है। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर मैं एक सिचुएशन आपको बताता हूँ कि मान लो अपने पास कोई, ये मैं चुंबकीय क्षेत्र यहाँ पर शो कर देता हूँ। सपोज ये चुंबकीय क्षेत्र को हम इंडिकेट कर रहे हैं क्रॉस, ये क्रॉस से हम इंडिकेट कर रहे हैं, ये हमारा कोई चुंबकीय क्षेत्र है सपोज, और ये एक समान चुंबकीय क्षेत्र हमने यहाँ पर निर्मित किया हुआ है। इस प्रकार से एक समान चुंबकीय क्षेत्र में मान लो हम किसी धारावाही चालक को गति कराते हैं, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में यदि हम किसी धारावाही चालक को गति कराते हैं, यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता मान लो बी है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है, इसकी तीव्रता बी है, और हमने यहाँ पर कोई चालक तार सपोज किया, मान लो ये कोई चालक तार है, और इस चालक तार को हमने यहाँ से गति कराया, और गति कराते हुए सपोज इसको गति कराते हुए हम यहाँ से यहाँ तक मूव किए, तो यहाँ पर एक लूप का निर्माण होगा, एक बंद लूप का निर्माण होगा। इस चालक को हम गति करा के यहाँ तक ट्रांसफर किए, सपोज ये इसको हमने गति करा के यहाँ तक लाया। क्लियर। इस चालक तार की लंबाई को हमने सपोज कर लिया एल, इसकी लंबाई है, और यहाँ से यहाँ तक सपोज ये पी क्यू चालक तार है और हमने इसको आर एस पोजीशन तक लाया, तो क्यू से एस तक का जो दूरी है उसको सपोज हमने एक्स ले लिया। इस प्रकार से यहाँ पर एक आयताकार लूप का निर्माण होगा। दैट मीन्स ये जो चालक तार है पी क्यू, ये एक्स दूरी गति करते हुए यहाँ तक आया, और इसका गति करने पर इसका जो वेलोसिटी है, इस वेलोसिटी को सपोज हमने क्या ले लिया, वी ले लिया, वी वेग से गति करते हुए यहाँ पर आया। तो नेचुरली आप समझ सकते हो कि जब यह गति करता है, जब यह चालक तार गति करेगा तो चालक तार के गति करने के कारण फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होगा, और इस प्रकार से फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन के कारण यहाँ पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। तो हमको इसी विद्युत वाहक बल का गणना करना है कि कितना विद्युत वाहक बल यहाँ पर उत्पन्न होता है। यह कहलाता है गतिक विद्युत वाहक बल। मतलब किसी चालक तार के किसी चुंबकीय क्षेत्र पर गति करने पर फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन के कारण जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है उसे हम गतिक विद्युत वाहक बल कहते हैं। और इसी का हमको क्या करना है, यहाँ पर गणना करना है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हम देखें, सबसे पहले फ्लक्सों की संख्या निकाल लेते हैं, क्योंकि E इक्वल टू होता है d phi by D T, और विद्युत वाहक बल निकालना है मतलब हमको फाई चाहिए, तो हम यहाँ पर निकाल लेते हैं फ्लक्सों की संख्या। तो फ्लक्सों की संख्या निकालने का फाई बी, चुंबकीय फ्लक्सों की संख्या फाई इक्वल टू होता है बी इंटू ए, मतलब चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता गुणित क्षेत्रफल, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता गुणित क्षेत्रफल, ये इसका फार्मूला होता है। दैट इंप्लाइज दैट इक्वल इसको सॉल्व करें तो बी तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है और क्षेत्रफल, यहाँ पर जो क्षेत्रफल बना पी क्यू आर एस, यहाँ पर जो क्षेत्रफल बना उसमें लंबाई एल है और चौड़ाई एक्स है, तो उसको हम क्या लिख सकते हैं, एल इंटू एक्स लिख सकते हैं। इसलिए यहाँ पर क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, एल इंटू एक्स हो जाएगा। अब आगे इसको हम सॉल्व करें तो हम निकालें विद्युत वाहक बल, इसलिए विद्युत वाहक बल मतलब ई, ई बराबर क्या होता है, d phi by D T, d phi by D T होता है। मतलब यदि हम फ्लक्सों की संख्या को टी के सापेक्ष, यहाँ पर हम फाई भी लिख सकते हैं चुंबकीय फ्लक्सों की संख्या, तो, तो फ्लक्सों की संख्या को यदि हम टी के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो यहाँ पर हमको क्या होगा, विद्युत वाहक बल ज्ञात हो जाएगा। दैट इक्वल, इसका वैल्यू हम पुटअप कर देते हैं, that equal d by D T आप फाई बी, तो फाई बी का वैल्यू ये अपन यहाँ पर पुटअप करें तो B into L into X ये होगा, तो B into L into X होगा। दैट इक्वल, आगे हम इसको सॉल्व करें तो जो कांस्टेंट क्वांटिटी है हम उसको बाहर कर लेते हैं। तो यहाँ पर चालक तार की लंबाई तो कांस्टेंट है क्योंकि एल उसकी लंबाई है, बी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, तो बी और एल को हम बाहर कर दिए तो हो जाएगा डी एक्स बटे डी टी। यहाँ पर एक्स वेरिएबल है क्योंकि हम पी से एक्स तक जा रहे हैं, एक्स दूरी तय कर रहे हैं, इसको चाहे तो हम और आगे ले जा सकते हैं, माने एक्स का मान यहाँ पर क्या है, परिवर्तनशील है। अब आपको मालूम है कि d x by D T, d x by D T जो होता है ये क्या होता है, विस्थापन में परिवर्तन। मतलब जब विस्थापन का या दूरी का हम समय के समय के सापेक्ष अवकलन करते हैं तो क्या कहलाता है, वो वेग कहलाता है। D S by D T आपने इलेवंथ क्लास में पढ़ा है, तो D x by D T क्या हो जाएगा, इसका वेलोसिटी हो जाएगा जिस वेग से हम इसको गति करा रहे हैं। तो इस प्रकार से इसका जो वैल्यू होगा ई इक्वल टू वो हो जाएगा बी, इसका वैल्यू हो जाएगा बी एल वी। तो B into L into V यह क्या होता है, इसके प्रेरित विद्युत वाहक बल के लिए फार्मूला होता है। यह एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और गतिक विद्युत वाहक बल के लिए फार्मूला है। ओके, यह है गतिक विद्युत वाहक बल।
B into L into V. ये फार्मूला भी आपको याद रहना चाहिए। चलो नेक्स्ट टॉपिक, अगला हमारा टॉपिक है एक लंबी परिनालिका का स्वप्रेरकत्व। आपको प्रीवियस क्लास में मैंने बताया था कि परिनालिका क्या होता है, ठीक है। किसी विद्युत रोधी पाइप पर यदि हम कॉपर के तार को लपेटें और उस पर हम करंट प्रवाहित करें तो वह दंड चुंबक की भांति कार्य करता है, जिसे हम परिनालिका कहते हैं। तो यहाँ पर हमको देखना है कि एक लंबी परिनालिका का स्वप्रेरकत्व कितना होता है। तो फिगर नेसेसरी नहीं है, सीधा हम उसके स्वप्रेरकत्व की गणना करते हैं। तो चूंकि हमको मालूम है, गणना करें हम सीधा इसकी, इसकी गणना करें तो देखो, चूंकि अपने को पता है कि परिनालिका के लिए, परिनालिका के लिए किसी परिनालिका के लिए यदि हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता देखें तो B इक्वल टू क्या होता है, mu naught into N into I, ये होता है। यहाँ पर N क्या है, इकाई लंबाई में फेरों की संख्या है, N इकाई लंबाई में फेरों की संख्या है। और मान लो परिनालिका की लंबाई L हो तो N इंटू एल क्या हो जाता है, कुल फेरों की संख्या हो जाता है। यहाँ पर मैं साइड में लिख देता हूँ, एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखना, कैपिटल N जो होता है वह N इंटू एल के बराबर होता है, जहाँ पर N इकाई लंबाई में फेरों की संख्या है और एक L परिनालिका की लंबाई है। तो यहाँ पर यदि हम स्मॉल एन का वैल्यू निकालना चाहें तो वो कैपिटल एन अपान एल होता है। तो यहाँ पर हम स्मॉल एन का वैल्यू यहाँ से पुटअप कर दें तो यहाँ पर चुंबकीय फ्लक्सों, सॉरी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता म्यू नॉट इंटू आई ये और अब इंटू एन अपान क्या हो जाएगा एल, ऐसा हम इसको लिख सकते हैं। अब जब ये ज्ञात हो जाएगा अपने को चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, तो हमने पढ़ा है कि जब हमको फ्लक्सों की संख्या निकालना होता है तो हम क्या निकालते हैं, phi equal to L I होता है या L equal to phi upon I. तो यहाँ पर हमको फ्लक्सों की संख्या निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने के बाद हम फ्लक्सों की संख्या निकालेंगे। तो देयरफॉर फ्लक्सों की संख्या जिसको हम फाई बी कह देते हैं, तो फाई बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, फ्लक्सों की संख्या, यह तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है। तो फ्लक्सों की संख्या निकालने के लिए बी इंटू ए होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम फ्लक्सों की संख्या को बी इंटू ए के हेल्प से निकाल सकते हैं, जहाँ पर ए क्या है, उसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है। तो बी इंटू ए, ए परिनालिका के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, और इस वैल्यू को यहाँ पर हम पुट अप कर दें तो हो जाएगा mu naught into N into I इंटू ए और अपान एल, ये हो जाएगा फ्लक्सों की संख्या। जब फ्लक्सों की संख्या निकल जाएगा तो इसलिए यहाँ पर हमको निकालना है स्वप्रेरकत्व, तो इसलिए L equal to, L equal to होता है फाई अपान आई या फाई बी अपान आई भी कह सकते हो। तो L equal to phi upon I होता है। यहाँ पर हम इसके वैल्यू को पुटअप कर दें तो जब इसका वैल्यू यहाँ से पुटअप करेंगे तो हो जाएगा mu naught into N into I into A और अपान एल, और यहाँ पर आई को डिवाइड करेंगे इस तरह से। अब देखो अंश और हर से ये आई कैंसिल आउट हो जाएगा, तो इसका कैंसिल आउट होने के बाद एल का जो वैल्यू मिलेगा वो कितना हो जाएगा, mu naught into N into I upon L. तो ये क्या होता है, परिनालिका के लिए स्वप्रेरकत्व का फार्मूला होता है, mu naught into N into I upon L. Clear? तो एक छोटा सा फार्मूला है और कुछ नहीं है इसमें। क्लियर आ गया समझ में आपको? ये आप नोट डाउन कर लो। ये छोटे छोटे फार्मूले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इस चैप्टर में, बस याद रखना है आपको फार्मूला को। इस चैप्टर का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक स्वप्रेरकत्व और अन्योन्य प्रेरकत्व ही है, बाकी तो सब ऐसे ही है। यहाँ पर कैपिटल एन है ना, कैपिटल एन लिख लो यहाँ पर, कैपिटल एन में चेंज कर दिया हूँ एक्चुअल में मैं इसको, कैपिटल एन इंटू आई। यहाँ पर कुल फेरों की संख्या एन है तो यहाँ पर भी फ्लक्सों की संख्या में एन मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो N into N N square हो जाएगा ये। ये मैंने ध्यान नहीं दिया, ध्यान रखना। यहाँ पर एन का गुणा क्यों हो रहा है, क्योंकि phi L equal to phi upon I जो लिखते हैं एक तार के लिए होता है, लेकिन यदि इसमें फेरों की संख्या कैपिटल एन हो, कुल फेरों की संख्या, तो एन का मल्टीप्लाई हो जाएगा। ओके, तो ये इसका फाइनल इक्वेशन है, L equal to mu N square upon L. एक मिनट करेक्ट करो इसको, आई को लिखा, ए को लिखना भूल गया और आई तो कट गया, यहाँ पर ए रहेगा, ये होगा फार्मूला। आई तो कट जाएगा, आई तो कैंसिल आउट हो जाएगा। हाँ, ए को लिखना भूल गया था, ए लिख लो आप। कुल मिला के किसी के भी स्वप्रेरकत्व या अन्योन्य प्रेरकत्व का यदि आपको मान निकालना हो तो दो स्टेप में निकालोगे। क्या दो स्टेप में? सबसे पहले निकाल लोगे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता और उसके बाद निकाल लोगे फ्लक्सों की संख्या और इसको इस फार्मूला में पुटअप कर दोगे, बस, और कुछ नहीं करना है। बी निकालना है, बी की सहायता से फाई निकालना है और फाई को यहाँ पर पुटअप कर देना है तो वो कैलकुलेट हो जाएगा। और सबका चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता आपको पता है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा भंवर धारा। यह इस चैप्टर का अंतिम टॉपिक है और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। भंवर धारा से जनरली क्वेश्चन पूछा जाता है कि भंवर धारा क्या है, भंवर धारा से लाभ क्या है, भंवर धारा से हानि क्या है, भंवर धारा को कम करने के उपाय क्या है, ये सारा चीज़ भंवर धारा पर पूछा जाता है। तो भंवर धारा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ध्यान से आपको इसको समझना है। ईडी करंट, देखो सबसे पहले मैं आपको अर्थ समझा दूं भंवर का। तो भंवर का मतलब क्या होता है, ईडी या भंवर का मतलब क्या होता है। जैसे आपने देखा होगा कि पानी में जब तेज बहाव हो, पानी में जब बहुत तेज बहाव हो तो उसमें पानी बीच बीच में नदियों में बाढ़ रहता है या नहर वगैरह में आप तेज़ी से बहते हुए पानी देखेंगे तो वहाँ पर पानी क्या है, गोल गोल घूमने लगता है। तो जहाँ पर पानी गोल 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 घूमने लगता है वहाँ पर क्या होता है, एक अभिकेंद्र बल बनता है और उसी को हम भंवर बोलते हैं। ये चीज़ जब एयर में होता है तो साइक्लोन बोलते हैं, चक्रवात बोलते हैं, और यही चीज़ जब पानी में द्रव में होने लगता है तो उसको भंवर बोला जाता है, ईडी बोला जाता है। ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पर हमको ईडी को समझना है। तो धारा में ईडी कैसे होता है? पानी के भंवर को तो हम देख के समझ जाते हैं, लेकिन भंवर यदि करंट में हो रहा हो, यदि भंवर क्या हो रहा हो, विद्युत धारा में हो रहा हो, तो उसको देखना मुश्किल है क्योंकि हम धारा तो देख नहीं पाते। तो वैज्ञानिकों ने कुछ प्रयोगों की सहायता से इसकी कल्पना किया। उन्होंने प्रयोगों की सहायता से ये माना कि यहाँ पर कुछ भंवर की तरह का ही गोल गोल चक्करदार धारा उत्पन्न हो रहा होगा, इस कारण से उनका नाम उन्होंने उसको भंवर धारा रखा। तो पहले हम समझ लेते हैं कि भंवर धारा को उत्पादित मतलब कैसे किया गया या उसको कैसे समझा गया। तो यहाँ पर इसके डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए मैं एक फिगर बना रहा हूँ, इस फिगर को ध्यान से समझना पहले आप, पहले आपको फिगर को ध्यान से समझना है। ये हम बना रहे हैं एक इलेक्ट्रोमैग्नेट। इलेक्ट्रोमैग्नेट मतलब जिसमें हम धारा प्रवाहित करेंगे तो ये चुंबक की भांति कार्य करेगा, अदरवाइज यह चुंबक की भांति कार्य नहीं करेगा। ये कहलाता है इलेक्ट्रोमैग्नेट। ये इस तरह से, और इसके बीच में, इसमें तो हम चालक तार लपेट देते हैं, कुंडली लपेट देते हैं इसमें। तो मान लो हमने इसमें इस प्रकार से चालक तार ये लपेटा हुआ है, मतलब इसमें जब हम धारा प्रवाहित करेंगे तो ये बन जाएगा। यहाँ पर हम बैटरी लगा दिए और यहाँ पर हम की भी लगा देते हैं।
और ये की है। इस तरह से हमने एक इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाया और इसके बीच में, इस विद्युत चुंबक के बीच में क्या किया, ये देखो, यहां पर हम एक कॉपर का प्लेट, मैं थोड़ा थ्री डायमेंशन में उसको बना रहा हूं, इसमें तार लपेटा गया है। ये आप इमेजिन करो कि यहाँ पर कॉपर का तार लपेटा हुआ, मतलब समझ लो ये एक ऐसे पदार्थ का, कॉपर ही जरूरी नहीं है, नॉन मैग्नेटिक मटेरियल होना चाहिए, मतलब अचुंबकीय पदार्थ होना चाहिए। जो चुंबकीय पदार्थ ना हो उसको इसके सेंटर में लटकाया गया। इस प्रकार से सेंटर में लटकाने के बाद इस तरह से इसको लटकाया गया कि हम यहाँ पर इसको इस तरह से प्लेट को दोलन करा सकें, ये प्लेट को हम दोलन करा सकें, इस प्रकार से इसको लटकाया गया। अब यहाँ पर क्या देखा गया कि जैसे ही हम इसको यहाँ दोलन कराते हैं, ध्यान से सुनना, अभी हम इसमें धारा प्रवाहित नहीं कर रहे हैं, अभी हम इस सिस्टम में धारा प्रवाहित नहीं कर रहे हैं, और बीच में लटके हुए प्लेट को जब दोनों के बीच में ऐसा दोलन कराया गया तो उसने स्वतंत्रता पूर्वक दोलन किया, उसने स्वतंत्रता पूर्वक दोलन किया। लेकिन जैसे ही हम इसमें धारा प्रवाहित करना स्टार्ट करते हैं, जैसे ही हम कुंजी को ऑन करते हैं, को कुंजी को ऑन करने पर, कुंजी को ऑन करने पर ये जो प्लेट है वो सेंटर में आके रुक जाता है, वो प्लेट सेंटर में आके रुक जाता है, वहां पर ठहर जाता है। तो यहाँ पर वैज्ञानिकों ने इस प्रयोग को बार-बार करके देखा और सोचा कि ऐसा क्या चीज़ है जो प्लेट को सेंटर में रोक दे रहा है। तो पहले उन्होंने सोचा कि चुंबकीय क्षेत्र के कारण रुकता होगा, क्योंकि इसमें धारा प्रवाहित करने से उसमें एक तरफ नॉर्थ पोल बन रहा है, एक तरफ साउथ पोल बन रहा है, लेकिन चुंबक के कारण वो रुकेगा नहीं, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया कि ये वास्तव में ऐसे पदार्थ से बनाए हैं प्लेट को जो चुंबकीय नहीं है, कॉपर का, एल्यूमिनियम का, तो चुंबक के कारण तो रुकने का सवाल ही नहीं है। तब वैज्ञानिकों ने सोचा कि यह धारा के कारण रुक रहा होगा, विद्युत वाहक बल के कारण रुक रहा होगा। तो यह डिक्लेयर किया गया भाई कि यह प्लेट चूंकि चालक पदार्थ का बना है, चुंबक नहीं है, तो धारा के कारण रुक रहा होगा। और जैसे भंवर, जैसे पानी में जो भंवर होता है वो किसी भी वस्तु को, जैसे कोई तैरने वाला इंसान भी, कोई तैराक भी यदि भंवर में फंसता है तो आपको मालूम है डूब जाता है, डूब के उसका डेप्थ हो जाता है।
तो वहां पर जब भंवर के पास ये चालक तार का प्लेट पहुंच रहा है तो उसको सेंटर में खींच के वो रोक दे रहा है, तो उस तरह से भंवर से इसकी तुलना करके इसको भंवर धारा बोला गया। मतलब इसको भंवर धारा बोलने के पीछे कारण उसी से तुलना करना है। मैं आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि हम उसको देख नहीं सकते कि वो गोल गोल घूम रहा है। इसकी प्रकृति का अध्ययन किया गया कि भाई इसका बिहेवियर कैसा है, इसका नेचर कैसा है। तो इसके बिहेवियर में ये पाया गया कि यह भंवर की तरह ही किसी चीज़ को अपने सेंटर की तरफ खींच रहा है, इसलिए इसको क्या बोला गया, भंवर धारा बोला गया। और ये जो चक्करदार धारा है, यहाँ पर इस तरह से चक्करदार धारा उत्पन्न हो जा रहा है, इसी को हम भंवर धारा कहते हैं। तो यह कहलाता है भंवर धारा। अब देखें सबसे पहले जो परीक्षा में आता है इसमें, एक तो हो गया भंवर धारा किसे कहते हैं, प्रायोगिक प्रायोगिक प्रदर्शन। दूसरा क्वेश्चन आता है भंवर धारा से हानि, भंवर धारा से होने वाली हानि। तो भंवर धारा से सबसे ज्यादा हानि जो होता है वो है ट्रांसफार्मर में ऊर्जा हानि। इस टॉपिक को अभी आगे और आप पढ़ोगे जब ट्रांसफार्मर पढ़ोगे। अभी मैं आपको भंवर धारा के अकॉर्डिंग समझा देता हूं। ट्रांसफार्मर में ऊर्जा हानि, ये क्या होता है, ट्रांसफार्मर में ऊर्जा हानि कैसे होता है? क्योंकि कोई चीज यदि लगातार गति करेगा, आप स्वाभाविक रूप से सोच सकते हैं कि यदि कोई पिंड लगातार गति कर रहा हो तो निश्चित रूप से घर्षण के कारण उष्मा उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर यह देखा गया कि भंवर धारा के कारण ट्रांसफार्मर में सबसे ज़्यादा भंवर धारा उत्पन्न होता है, क्योंकि ट्रांसफार्मर का सिचुएशन कुछ इसी तरह का होता है जैसा हमने यहाँ पर बनाया है। तो ट्रांसफार्मर में भंवर धारा उत्पन्न होता है जो ट्रांसफार्मर को गर्म कर देता है। आपने देखा होगा कि ट्रांसफार्मर हमेशा गर्म होता है। छोटे से डिवाइस में भी, घर में भी यदि हम कहीं पर ट्रांसफार्मर लगा के यूज़ कर रहे हैं तो देखना जहाँ पर मशीन में ट्रांसफार्मर फिट किया जाता है उसके पीछे उस बॉडी में ऐसा लाइन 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 वाला होल किया जाता है ताकि एयर वेंटिलेशन उसके साथ में बना रहे। जब इंजीनियर को जब डिजाइन करना होता है तो जहां उसको ट्रांसफार्मर फिट करना होता है उसके पास में उस सिस्टम में होल रखता है ताकि गर्म होने पर हवा उससे बाहर निकल जाए। इसीलिए जालीदार उसको बनाया जाता है, क्योंकि ट्रांसफार्मर गर्म होता ही है और उसके गर्म होने के पीछे कारण क्या है, भंवर धारा है। तो हम ट्रांसफार्मर के चैप्टर में और उसको अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे। अभी तो आप सिर्फ ये जान लो कि ट्रांसफार्मर में भंवर धारा की सहायता से ऊर्जा हानि होती है। ऊर्जा किस रूप में हानि होती है यहाँ पर? ऊर्जा यहाँ पर ऊष्मा के रूप में हानि होती है। ऊर्जा ऊष्मा के रूप में ऊर्जा की हानि होती है। बाकी कम करने के उपाय वगैरह सब हम आपको अगले चैप्टर में उसको पढ़ाएंगे। हालांकि क्रोड को पटलित बनाकर थोड़ा चर्चा तो कर देता हूँ, दोबारा रिवीजन करा दूंगा। क्रोड को पटलित, बनाकर, पटलित मतलब परतदार, एक के ऊपर एक के ऊपर एक परत डाल के उसके प्लेट बनाए जाते हैं। तो क्रोड को पटलित बनाकर कम किया जा सकता है। किसको? भंवर धारा को। यह है इसका उपाय, बाद में और पढ़ेंगे। यह हानि है, लेकिन इससे सिर्फ हानि नहीं होता, इसका उपयोग भी किया जाता है, मतलब लाभ भी है इससे। अब आप सोचोगे कि केवल इससे हानि हो रहा है, तो हानि बस नहीं होता, इसका उपयोग भी है, मतलब हम भंवर धारा का उपयोग भी करते हैं। तो भंवर धारा के उपयोग में जो इसका पहला सबसे महत्वपूर्ण उपयोग है वो क्या है? धारामापी को, धारामापी को रुद्ध दोलन बनाने में। रुद्ध दोलन, अब ये रुद्ध दोलन क्या होता है? आपने देखा होगा कि जब हम आपको धारामापी पढ़ा रहे थे तो समझाए थे, यहाँ पर छोटा सा फिगर सिंबॉलिक, सिंबॉलिकली और मैं बता देता हूँ। ऐसा इस तरह से मैग्नेट के दो पोल होते हैं और इस पोल के बीच में ये क्रोड होता है और ये इस पर लटकते रहता है, इस तरह से धारामापी में होता है। तो यहाँ पर ये जो लटकता हुआ उसका फ्रेम है जिस पर कॉपर का तार लपेटा जाता है, वो धारामापी का जो दोलन होता है तो वो जब घूमता है धारा प्रवाहित करने से, तो यदि धारामापी बैलेंस ना हो या कुछ हिल डुल जाए तो आगे पीछे अगल बगल भी घूमने लगता है, मतलब गोल गोल घूमने के साथ साथ अपने आसपास में भी वो पेंडुलम की तरह गति शुरू कर देता है, जिसके कारण वो सही रीडिंग दे नहीं पाता या उसके टूटने का डर रहता है। तो वैज्ञानिकों ने अब इसको अटैच करना है, मतलब उसको सेंटर में रखना है, और हम उसको किसी चीज़ से बांध के तो सेंटर में रख नहीं सकते अटैच करके, क्योंकि किसी चीज़ से अटैच कर देंगे तो घूमेगा कैसे। तो यहाँ पर क्या किया गया, यहाँ पर भंवर धारा उत्पन्न किया गया, और इस तरह से जब यहाँ पर हम भंवर धारा उत्पन्न कर देते हैं तो भंवर धारा उत्पन्न करने पर क्या होता है, ये जो हमारा फ्रेम है वो सेंटर में बना रहता है। भंवर धारा उत्पन्न करने पर वो हमेशा सेंटर में बना रहता है। इस प्रकार से भंवर धारा धारामापी को रुद्ध दोलन बनाने में इसका उपयोग होता है। ठीक है, दूसरा इसका महत्वपूर्ण उपयोग है वो है प्रेरण भट्टी बनाने में। प्रेरण भट्टी क्या होता है? इंडक्शन फर्नेस बोलते हैं। मतलब चूंकि भंवर धारा की सहायता से हीट उत्पन्न किया जाता है तो बहुत अधिक मात्रा पर भंवर धारा उत्पन्न करके फर्नेस बनाते हैं। फर्नेस मतलब भट्टी, जहां पर धातु को गलाया जाता है, तो इसके लिए उपयोग करते हैं। बस एक एक लाइन में समझना है, इसका पूरा मैकेनिज्म आपको नहीं समझना है, ठीक है।
रामकृष्ण पाठक, पटलित क्रोड जो होता है वह लोहे का प्लेट होता है और हर प्लेट के ऊपर में एक इंसुलेटर मटेरियल की पॉलिश की जाती है, उसी को पटलित बोलते हैं। जब मैं ट्रांसफार्मर समझाऊंगा तो और उसको आपको अच्छे से उसके सिस्टम को पूरा समझाऊंगा, ठीक है। यहाँ तो उपयोग के रूप में पढ़ रहे हैं, ट्रांसफार्मर हमारा आगे टॉपिक वहाँ पर पढ़ेंगे। तो प्रेरण भट्टी बनाने में उपयोग होता है। तीसरा है प्रेरण मोटर। प्रेरण मोटर बनाने में मतलब चूंकि ये गोल गोल घूमता है तो गोल गोल घूमने के कारण क्या है, इसकी सहायता से हम किसी पिंड को घुमा सकते हैं, उसमें गति उत्पन्न कर सकते हैं, तो इसकी सहायता से मोटर भी बनाया जाता है। और चौथा महत्वपूर्ण उपयोग है इसका ट्रेन का ब्रेक बनाने में, ऑटोमेटिक ब्रेक, ट्रेन का ब्रेक। ये हम लोग जो अपने इंडिया में अभी जो ट्रेन यूज़ होता है उसमें मैकेनिकल ब्रेक यूज़ होता है, मतलब ड्राइवर जब उसमें ब्रेक अप्लाई करता है तो उसके जो चक्का है उसके चारों तरफ जो एक फ्रेम ड्रम बना होता है वो ड्रम आके क्या करता है, उसको घर्षण करता है और घर्षण करके चक्के को रोक देता है। लेकिन जहाँ पर बुलेट ट्रेन चलते हैं, यहाँ पर जहाँ पर Electomagnetic Induction से जैसे जापान वगैरह में जो ट्रेन चलते हैं वहाँ पर क्या किया जाता है, ब्रेकिंग सिस्टम को ईडी करंट उत्पन्न करके रोका जाता है। उससे होता क्या है कि जैसे यहाँ पर एक मैं छोटा सा सांकेतिक चित्र बना देता हूँ। मान लो ये ट्रेन का चक्का है, ये मान लो ट्रेन का पहिया है, तो ट्रेन के चक्के के चारों ओर, ट्रेन के चक्के के चारों ओर इस तरह से भंवर धारा उत्पन्न करने का सिस्टम बनाया जाता है। इसके चारों ओर भंवर धारा उत्पन्न करने का सिस्टम बनाया जाता है। और जैसे ही ड्राइवर को क्या होता है, ट्रेन रोकना होता है, तो वह उस सिस्टम में धारा प्रवाहित कर देता है। धारा प्रवाहित करने पर वहाँ पर भंवर धारा उत्पन्न होता है और भंवर धारा उत्पन्न होने के कारण वह ट्रेन के पहिए को अपने सेंटर में रोकता है। इस प्रकार से बिना साउंड किए, हमारे इधर ट्रेन बहुत तेज साउंड करते हैं जब ड्राइवर ब्रेक अप्लाई करता है, लेकिन यहाँ पर ट्रेन साउंड, क्योंकि यहाँ पर कोई घर्षण नहीं है, तो इस तरह से इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो ट्रेन का ब्रेक बनाने में, ऑटोमेटिक ब्रेक बनाने में भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। चलो ठीक है, ठीक आपने अच्छा याद दिलाया। कुंडलियों का संयोजन, अब ये संयोजन बहुत कॉमन है क्योंकि आप बहुत तरह का संयोजन पढ़ चुके हैं, आप सेल का पढ़ चुके, कैपेसिटर का पढ़ चुके, रेजिस्टेंस का पढ़ चुके। तो कुंडलियों का संयोजन भी दो प्रकार का होता है बाकी की तरह, श्रेणी संयोजन, श्रेणी संयोजन को हम क्या बोलेंगे, सीरीज कॉम्बिनेशन।
सीरीज कॉम्बिनेशन, श्रेणी संयोजन। तो श्रेणी संयोजन में किस तरह से कुंडली को संयोजित किया जाता है, देखो यहाँ पर ऐसा कॉइल को हम इस तरह से प्रदर्शित करते हैं, ये ये दूसरा कॉइल, ये तीसरा कॉइल, इस तरह से हम कॉइल को क्या करते हैं, अटैच कर देते हैं किसी सर्किट पे इस तरह से। मान लो ये कॉइल एल वन है, ये एल वन है, ये एल टू है, ये एल थ्री है। यहाँ पर फ्लक्सों की संख्या फाइव वन चेंज हो रहा है, यहाँ पर फाइव टू चेंज हो रहा है, यहाँ पर फाइव थ्री चेंज हो रहा है, और सब में चूंकि सीरीज में है तो हम समान धारा सब में प्रवाहित कर रहे हैं। बहुत आसान है, ऐसा बहुत बार आप लोग कर चुके। और इसका सीरीज समूहन का जो फार्मूला है वो रेजिस्टेंस के सीरीज की तरह आता है। तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं, देखो चूंकि टोटल फ्लक्स, चूंकि यहाँ पर total flux phi equal to सब के योगफल के बराबर हो जाएगा phi one plus phi two plus phi three. अब ये वही वही टॉपिक कर रहे हैं जैसा लगता है। और फाई इक्वल टू होता है एल इंटू आई, तो फाई को लिख सकते हैं एल इंटू आई, इसको लिख सकते हैं L into L one into I, क्योंकि आई नियत है, इसको हम लिखेंगे एल टू इंटू आई और प्लस इसको लिखेंगे एल थ्री इंटू आई, ऐसा लिख सकते हैं। दैट इम्प्लाइज दोनों तरफ से यदि हम आई को कॉमन करें तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एल इक्वल टू हो जाएगा L one plus L two plus L three. इस प्रकार से L equal to L one plus L two plus L three हो जाएगा और ये हो जाएगा इसका series combination, L equal to L one plus L two plus L three series combination का फार्मूला हो जाएगा। तो कुछ नहीं है, रेजिस्टेंस की तरह है, ऐसा आप पढ़ चुके हैं। बस ध्यान रखना चित्र बनाते समय रेजिस्टेंस को हम इस तरह से खड़ी लाइन से प्रदर्शित करते हैं और कुंडली को गोल गोल करते हैं, ठीक है, नहीं तो दोनों के संकेतों में आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। दूसरा पढ़ लेते हैं हम समांतर समूहन। दूसरा है समांतर समूहन, पैरेलल कॉम्बिनेशन। समांतर समूहन या पैरेलल कॉम्बिनेशन ये क्या होता है, देखो समांतर समूहन चित्र किस तरह से बनेगा, ये एक कॉइल, ये दूसरा कॉइल और ये तीसरा कॉइल, जितना चाहे उतना कॉइल ऐसा कनेक्ट कर सकते हैं। सबको हम एक ही बिंदु से लाके कनेक्ट कर देते हैं।
यहाँ पर हमने एक बैटरी लगा दी है ये। अब देखो यहाँ पर जब हम धारा प्रवाहित करेंगे तो यहाँ पर धारा तीन पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, एक सपोज आई वन, एक आई टू और एक सपोज आई थ्री, और इसका एल वन वैल्यू है, इसका एल टू वैल्यू, इसका एल थ्री वैल्यू। यहाँ पर कैलकुलेशन थोड़ा सा अलग ढंग का होगा, ये ध्यान रखना। देखो चूंकि यहाँ पर टोटल धारा का मान, चूंकि यहाँ पर कुल धारा आई का मान कितना हो जाएगा, I one plus I two plus I three, इसके दे दो आप रिलेशन नंबर फर्स्ट। अब हम जानते हैं कि यहाँ पर करंट के साथ में तो L का जो वैल्यू होता है L इक्वल टू या फाई इक्वल टू कह सकते हो आप, E equal to L D I by D T होता है, ये हम जानते हैं। जहाँ पर E क्या है, विद्युत वाहक बल है, तो L E equal to L D I by D T होता है। अब यहाँ पर ये जो रिलेशन आप देख रहे हो, रिलेशन फर्स्ट इसको मत दो, इसको टी के सापेक्ष अवकलन कर दो। तो देयरफॉर इसको हम क्या लिख सकते हैं, डी आई बटे डी टी इक्वल टू इसको लिख सकते हैं हम D I one by D T plus ये हो जाएगा D I two by D T और plus D I three by D T, ये रिलेशन नंबर फर्स्ट होगा। तो चूंकि L equal to D I by D T होता है, देयरफॉर E इक्वल टू इसको हम क्या लिख सकते हैं, आ, दूसरे के लिए हम लिखना चाहें तो E one equal to, E one equal to लिख सकते हैं L, अच्छा ई वन नहीं क्योंकि E तो कांस्टेंट है, E तो कांस्टेंट है यहाँ पर, तो D I by D T का वैल्यू निकाल लेते हैं यहाँ पर, D I by D T, तो D I by D T का वैल्यू क्या हो जाएगा यहाँ से, ई अपान एल हो जाएगा D I by D T का वैल्यू। देयरफॉर इसकी सहायता से हम क्या लिख सकते हैं, D I one by D T equal to E upon L one, E नियत रहेगा क्योंकि पैरेलल कॉम्बिनेशन है, और उसी तरह से हम क्या लिख सकते हैं, D I two by D T equal to हम लिख सकते हैं ई अपान एल टू और D I three, D I three by D T equal to लिख सकते हैं ई अपान एल थ्री, ये हो जाएगा। अब ये सभी वैल्यू को रिलेशन नंबर फर्स्ट में पुटअप करें तो रिलेशन नंबर फर्स्ट में पुटअप करें तो D I by D T का वैल्यू ई अपान एल, ये हो गया E upon L, D I one by D T का वैल्यू हो जाएगा E upon L one plus E upon L two और plus E upon L three, दोनों साइड से ई कॉमन होकर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमको मिल जाएगा ई अपान एल, हमको मिलेगा E upon L equal to one upon sorry one upon L one plus one upon L two plus one upon L three, इस तरह से ये हमको मिल जाएगा। ओके, तो ये पैरेलल कॉम्बिनेशन का फार्मूला है, अब आप समझ सकते हो, ये सब आप लोग को पहले से पता है। ये है पैरेलल कॉम्बिनेशन। और कोई प्रॉब्लम और कुछ छूटा क्या इस चैप्टर से? कंप्लीट हो गया सब कुछ? फिर तो यहाँ पर देखो सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन जो है कैपेस इसका सॉरी इंडक्शन कॉइल का, वो पूरा का पूरा रेजिस्टेंस की तरह है, वो पूरा का पूरा रेजिस्टेंस की तरह है, प्रतिरोध की तरह है। इस प्रकार से आप देखो कि ये सबसे पहले हमने पढ़ा गतिक विद्युत वाहक बल का फार्मूला, फिर हमने पढ़ा लंबी परिनालिका का स्वप्रेरकत्व का फार्मूला, फिर हमने पढ़ा भंवर धारा क्या होता है, भंवर धारा को कंप्लीट एक्सप्लेन किए, फिर हमने देखा कुंडलियों का संयोजन, सीरीज कॉम्बिनेशन और समांतर कॉम्बिनेशन। तो यहाँ ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया। कल के क्लास में हम इसके न्यूमेरिकल्स कर लेते हैं। इसका न्यूमेरिकल्स बहुत आसान है और सरल है और इम्पॉर्टेंट है। इसके न्यूमेरिकल्स जनरली पूछे जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, ठीक है। तो ये सारा टॉपिक हम, क्वेश्चन बहुत आसान है। क्वेश्चन इसलिए आसान है क्योंकि मालूम है आपने इस चैप्टर में दो तीन तो ही मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट पढ़े हैं और वो भी सीधा सीधा है। तो ज़्यादातर इस चैप्टर में डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं बनते, बहुत आसान क्वेश्चन आपको मिलेगा। जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैंने हर तरह के क्वेश्चन का कलेक्शन यहाँ पर लिया है और पाँच छः टाइप के क्वेश्चन करने से आप पूरे उसके आ, मैं क्वेश्चन के टाइप्स को आप समझ जाओगे। तो पहला क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिख रहा है, देखो स्टेटमेंट ध्यान से पढ़ो, मैं एक बार रीड करता हूँ आपके साथ। सिक्स सेंटीमीटर इंटू टेन सेंटीमीटर, जिसको हम छः बाई दस कह सकते हैं, एक आयताकार लूप है अपने पास जो 0.5 टेस्ला के एक चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत रखा हुआ है, परपेंडिकुलर कंडीशन में रखा हुआ है। सिचुएशन को आप समझना, क्योंकि फार्मूला में थीटा आता है तो परपेंडिकुलर है कि पैरेलल है कि कितना कोण बनाया हुआ है, इस सिचुएशन को आपको हर क्वेश्चन में समझना है, ठीक है। तो बद्ध चुंबकीय फ्लक्स कितना होगा, मतलब फ्लक्सों की संख्या हमको इस क्वेश्चन पे पूछा है। तो क्या होगा, सबसे पहले आप क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले गिवन लिखा करो, क्योंकि डिटेल जब बोर्ड एग्जाम में आप लिखते हो तो सबसे पहले आपको यही लिखना चाहिए कि क्वेश्चन में क्या दिया है। ये बनाने के लिए भी हेल्पफुल है आपके और एक्सप्लेन करने के लिए भी, चेक करने वालों के लिए भी ज़्यादा आसान होता है। तो सिक्स सेंटीमीटर बाई टेन सेंटीमीटर, मतलब हम इसके एरिया पर बात करें तो six into ten centimetre square इसका एरिया, इसको मीटर में चेंज करना है तो sixty into ten to the power minus two, फिर उसके स्क्वायर होगा तो ten to the power minus four metre square हो जाएगा। ये क्या होता है, उसका एरिया दिया हुआ है। अब यहाँ पर क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता दिया है, जो बी होता है जिसको बी से प्रदर्शित करते हैं 0.5 टेस्ला, तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता B equal to zero point five tesla दिया हुआ है, ये टेस्ला इसका यूनिट है। एक चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत रखा हुआ है, मतलब थीटा 90 डिग्री है, तो यदि वह लंबवत रखा हुआ है तो लंबवत क्षेत्र पर लंबवत रखा हुआ है, यदि क्षेत्रफल लंबवत रखा हुआ है तो चुंबकीय क्षेत्र क्या हो जाता है, उसके समांतर हो जाता है। ये बात को ध्यान में रखना आप, जब वह लंबवत रखा होता है तो लंबवत स्थिति में थीटा जीरो डिग्री होता है चुंबकीय क्षेत्र। जब उसे लंबवत रखा जाएगा तो थीटा जीरो होगा और समांतर रखा जाएगा तो थीटा 90 डिग्री होता है। ये बात को आपको स्पेशल केयर करना है। तो यहाँ पर क्या बोला है कि चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत रखा गया है, इसलिए थीटा यहाँ पर जीरो डिग्री होगा। अब यहाँ पर हम वैल्यू पुट करें, phi equal to A B, B A cos theta होता है, वहाँ पर हम वैल्यू पुट अप कर देते हैं। तो चूंकि फ्लक्सों की संख्या फाई इक्वल टू होता है B A into cos theta, यहाँ पर वैल्यू हम पुट अप कर दें, सीधा सीधा क्वेश्चन है। तो बी क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो कि 0.5 है, ये हो जाएगा 0.5 इंटू एरिया, तो एरिया है 60 into ten to the power minus four, sixty into ten to the power minus four और इंटू कास जीरो, ये कास जीरो दैट इक्वल, अब इसको हम यहाँ पर मल्टीप्लाई करें तो छः पंचे तीस, ठीक है, छः पंचे तीस हो जाएगा, एक जीरो हट जाएगा, ten to the power minus three, तो ये हो जाएगा थ्री पॉइंट जीरो इंटू एक जीरो इसके साथ एडजस्ट हो जाएगा, ten to the power minus three, ये हो जाएगा फ्लक्सों की संख्या। यहाँ पर फ्लक्सों की संख्या का, हाँ सॉरी, हाँ फाइव, ठीक है, ये तो ये हो जाएगा फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स इतना वेबर। तो आसान क्वेश्चन है बहुत, फ्लक्सों की संख्या काउंट करना है आपको, बहुत आसान है, आप स्क्रीनशॉट ले लो और बहुत इजी क्वेश्चन है, डायरेक्ट फार्मूला में वैल्यू आपको पुटअप करना है। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स 0.01 सेकंड में 12 मिली वेबर के 6 मिली वेबर तक परिवर्तित होता है, प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान क्या होगा? देखो मिली वेबर से होता है, दैट मीन्स यहाँ पर क्या दिया हुआ है, फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन दिया हुआ है और हमको टाइम भी दिया हुआ है। क्वेश्चन आप ध्यान से रीड करो और देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है। एक कुंडली के बद्ध चुंबकीय फ्लक्स 0.01 सेकंड में, मतलब हमको टाइम दिया हुआ है, या इसको हम डेल टी कह सकते हैं, 0.01 सेकंड, 12 मिली वेबर से, मतलब फाइव वन का वैल्यू, फाइव वन इक्वल टू क्या है, 12 मिली वेबर।
से फाई टू कितना हो जाता है, सिक्स मिली वेबर हो जाता है। प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान कितना होगा, हमको यहाँ पर इसके लिए प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो E इक्वल टू अपने को फार्मूला पता है, E इक्वल टू होता है minus del phi upon del T. ये होता है प्रेरित विद्युत वाहक बल के लिए फार्मूला, हमने पढ़ा है कि फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन की दर प्रेरित विद्युत वाहक बल के बराबर होता है। तो माइनस हो जाएगा और माइनस ये phi two minus phi one, इसका जो वैल्यू होगा वो phi two minus phi one होगा, डेल फाई बाद में फ्लक्सों की संख्या माइनस पहले फ्लक्सों की संख्या phi two minus phi one और अपान क्या होगा डेल टी। अब इसके वैल्यू को पुटअप कर देते हैं तो माइनस फाई टू का वैल्यू दिया हुआ है सिक्स मिली वेबर, तो हो जाएगा सिक्स माइनस ये कितना दिया हुआ है ट्वेल्व, ये ट्वेल्व हो जाएगा और टाइम दिया हुआ है zero point zero one, zero point zero one ये इसका वैल्यू दिया हुआ है। अब इसको हम सॉल्व करें तो सिक्स माइनस ट्वेल्व कितना हो जाएगा माइनस सिक्स और माइनस के साथ मल्टीप्लाई हो गया सिक्स हो जाएगा, तो six upon zero point zero one. अगले लाइन में हम लिख सकते हैं six upon zero point zero one. यहाँ पर क्या होगा, इसको हटाने के लिए हंड्रेड का मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड मल्टीप्लाई करने के बाद क्या हो जाएगा ये सिक्स हंड्रेड और इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है तो इसका कितना हो जाएगा, मिली में हमने सॉल्व किया है, देखो यहाँ पर क्वेश्चन में दिया गया है मिली वोल्ट, तो ये हो जाएगा मिली वोल्ट जिसको हम लिख सकते हैं zero point six volt, six volt हो जाएगा ना, मिली मतलब टेन होता है, zero point six milli ten to power minus three, milli मतलब ten to the power minus three, तो डिवाइड करें zero point six, zero point six volt होगा क्योंकि मिली मतलब ten to the power minus three. Okay, six hundred milli volt या जीरो पॉइंट सिक्स वोल्ट। तो हमको यहाँ पर बेसिकली ये फार्मूला यूज करना है बस, जिस फॉर्म में दिया हो। यदि कैलकुलस के फॉर्म में दिया हो तो डिफ्रेंशिएट करते हैं और फाइव वन फाइव टू के फॉर्म में दिया हो तो डायरेक्ट वैल्यू पुट करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन ज़्यादातर ये बोर्ड एग्जाम में कैलकुलस के फॉर्म में आता है डिफ्रेंशिएट करने के। सीधा सीधा फाइव वन और फाइव टू दिया हो तो हम उसको इस तरह से सॉल्व करते हैं इस फार्मूला से। लेकिन यदि वो क्या है फाई को यदि हमको डिफ्रेंशिएशन के फॉर्म, आगे मैं क्वेश्चन बताऊंगा तो क्लियर हो जाएगा। मैंने हर तरह का क्वेश्चन यहाँ पर लिया हुआ। देखो अगला क्वेश्चन वही है, अगला क्वेश्चन हमने डिफ्रेंशिएशन के फॉर्म में लिया हुआ है और शायद जब मैं आपको चैप्टर को पढ़ा रहा था तो इस तरह का एक आध क्वेश्चन मैं आपको कराया भी था। तो यहाँ पर देखो ये क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से सुनो।
एक बंद लूप में बद्ध चुंबकीय फ्लक्स निम्न समीकरण द्वारा दिया जाता है। तो फाई इक्वल टू होता है two T square minus five T plus seven. एक बंद लूप से बंद चुंबकीय फ्लक्स निम्न समीकरण दिया जाता है, जहां फाई मिली वेबर में, जहां पर फाई मिली वेबर में टी सेकंड में है, दो सेकंड पश्चात लूप में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान क्या होगा। ये क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए, ऐसा क्वेश्चन मैं आपको बताया था चैप्टर को पढ़ाते वक्त, ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको समझाया था, ठीक है। तो देखो यहाँ पर फाई का वैल्यू दिया हुआ है, फाई इक्वल टू हमको क्या दिया हुआ है, two T square minus five T plus seven, ये फाई का वैल्यू है। और फाई को जब हम टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं, हमको मालूम है फार्मूला, क्या फार्मूला पता है अपने को, चूंकि E इक्वल टू होता है minus D phi by D T, मतलब फ्लक्सों की संख्या को, जब हम फ्लक्सों की संख्या को समय के सापेक्ष अवकलन करते हैं तो हमको प्रेरित विद्युत वाहक बल ज्ञात होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में हमको फाई का वैल्यू ये दिया हुआ है। चलिए तो इस फार्मूला को हम यूज करें, तो चूंकि E बराबर फिर क्या हो जाएगा, minus D by D T of two T square minus five T plus seven, ये होगा। दैट इक्वल इसको डिफ्रेंशिएट करें तो माइनस टू टी का टू टू रहेगा, टू सामने आएगा तो हो जाएगा कितना, फोर टी और minus five, four T minus five ये हो जाएगा। अब यहाँ पर हमको क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, आफ्टर टू सेकंड, दो सेकंड पश्चात, तो t बराबर दो सेकंड में, t बराबर टू सेकंड में यदि हम इसको विद्युत वाहक बल का मान निकालें तो E इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस, और यहाँ पर four into two minus five, four into two minus five, इस तरह से एट माइनस फाइव कितना हो जाएगा, थ्री, ठीक है, और यह हो जाएगा माइनस थ्री, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, माइनस थ्री आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में डिफ्रेंशिएट करके निकाला गया है, ठीक है, इसमें डिफ्रेंशिएट करके निकाला गया है, तो माइनस थ्री किसमें मिली में दिया है, मिली वेबर दिया है, तो हो जाएगा milli volt, minus three milli volt, minus three milli volt, ये इसका आंसर हो जाएगा। ओके, ये क्वेश्चन आपको दो लाइन का लग रहा है, ये क्वेश्चन आपको दो लाइन का लग रहा है, लेकिन एक इस तरह का क्वेश्चन कई बार NEET में पूछा जा चुका है, इस तरह का क्वेश्चन कई बार NEET में पूछा जा चुका है। इसको आप बहुत इजी मत समझना, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट को डिफ्रेंसिएशन में प्रॉब्लम रहता है। आईआईटी जेई के हिसाब से तो बहुत आसान क्वेश्चन है, क्योंकि maths के स्टूडेंट इंटीग्रेशन डिफ्रेंसिएशन पढ़ते हैं, लेकिन बायो के स्टूडेंट के लिए ये स्टेप इंपॉर्टेंट है, ये इंटीग्रेशन आप सॉरी डिफ्रेंशिएशन यहाँ पर आपको आना चाहिए। जब तक आपको कैलकुलस इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन नहीं बनेगा ऐसा क्वेश्चन बनेगा नहीं। ओके, क्लियर सबको? कल जब मैं आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कराऊंगा तब भी इसी तरह के क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा मल्टीपल चॉइस में। ये तो मैं आपको पूरा सॉल्व करा रहा हूँ, मल्टीपल चॉइस में भी हम ऐसा क्वेश्चन करेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ध्यान से पढ़ो आप। 0.5 मीटर लंबी एक धात्विक छड़ चित्र में दिखाए अनुसार परिपथ को पूर्ण करती है। परिपथ का तल 0.15 टेस्ला फ्लक्स घनत्व के चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है। यदि परिपथ का कुल प्रतिरोध 3 ओम हो तो छड़ को निर्दिष्ट दिशा में 2 मीटर पर सेकंड की चाल से चलाने के लिए आवश्यक बल की गणना कीजिए। यह एक बेस्ट क्वेश्चन है, आपको यहाँ पर बल निकालना है। एक बार स्टेटमेंट को बहुत ध्यान से समझो और मैं यहाँ पर लिखता हूँ गिवन, मैं यहाँ पर लिखता हूँ गिवन कि क्वेश्चन में हमको क्या क्या दिया हुआ है, ठीक है, क्या क्या दिया हुआ है। 0.5 मीटर लंबी, मतलब उसकी जो लंबाई है वह है 0.5 मीटर। एक धात्विक छड़ चित्र में दिखाए अनुसार परिपथ को पूर्ण करती है। परिपथ का तल 0.15 टेस्ला फ्लक्स, मतलब यहाँ पर जो बी का वैल्यू है 0.15 टेस्ला है, 0.15 टेस्ला बी का वैल्यू ये दिया हुआ है। चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत है, तो नेचुरली यहाँ पर थीटा को अपने को जीरो छोड़ देना है, वन हो जाता है। हम्म, यदि परिपथ का कुल प्रतिरोध तीन ओम हो, आर का वैल्यू दिया हुआ है थ्री ओम, तो छड़ को निर्दिष्ट दिशा से दो मीटर प्रति सेकंड की चाल से, वेलोसिटी दिया हुआ है टू मीटर पर सेकंड की चाल से चलाने के लिए आवश्यक बल की गणना कीजिए। यहाँ पर हमको बल निकालना है और हमको पता है कि बल F इक्वल टू होता है I L B sine theta. तो I L B, I L B sine theta, तो थीटा यहाँ पर 90 डिग्री है, तो साइन 90 को हम वन ले लेंगे, उसको लिखने की जरूरत नहीं है। अब देखो यहाँ पर F equal to I L B चाहिए और इस तरह से हमको यहाँ पर धारा का मान निकालना है। जब तक हमको धारा का मान पता नहीं चलेगा, क्योंकि B पता है L पता है, यहाँ क्वेश्चन में हमको B पता है L पता है, हमको धारा का मान निकालना है I का, और उसके लिए यहाँ पर हमको प्रतिरोध दिया हुआ है, ये तो वेग है। तो I का वैल्यू कैसे निकालेंगे? सबसे पहले हमको I का वैल्यू निकालना है और I का वैल्यू निकालने का फार्मूला होता है अपने पास I equal to B L V upon R.
B L V upon R. ये आई निकालने का फार्मूला है। ये कहाँ से आया? ई इक्वल टू होता है B L V, electromotive force equal to B L V होता है। और इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स को एक बार मैं यहाँ पर बता देता हूँ क्योंकि ये फार्मूला कहाँ से आए पर बहुत लोग को प्रॉब्लम हो सकता है। ई इक्वल टू होता है बी एल वी, ये होता है। और ये जो विद्युत वाहक बल है उसको हम लिख सकते हैं आई इंटू आर, तो I into R equal to होता है बी एल वी। और इस तरह से हम आई का वैल्यू निकालना चाहें तो यहाँ से आप समझ सकते हैं आर को उधर ट्रांसफर कर दें तो I equal to निकल जाएगा B L V upon R. ये एक महत्वपूर्ण फार्मूला है, इस फार्मूला को आप याद रखना। तो E equal to B L V होता है, वहां से E को हम आई इंटू आर लिख सकते हैं ओम के नियम से, तो I का value B L V upon R होता है। अब यहाँ पर हम पूरे वैल्यू को पुट करके I निकाल लेते हैं और I का वैल्यू निकलेगा उसको उसमें पुट करके फोर्स निकाल लेंगे, ठीक है। चलिए, तो एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से समझना। तो धारा हम निकाल लें I equal to be, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अपने को पता है 0.15 टेस्ला क्वेश्चन में दिया हुआ है, तार की लंबाई को दिया हुआ है 0.5 मीटर, 0.5 मीटर हमको दिया हुआ है, और भी वेग दिया हुआ है 2 मीटर पर सेकंड, तो हो गया 2 मीटर पर सेकंड। प्रतिरोध भी हमको दिया हुआ है कितना, 3, ये दिया हुआ है। अब इसको हम सॉल्व कर लें तो देखो ये तो पाँच दूनी दस, ये 1 हो जाएगा, और 0.5 पाँच तिया पंद्रह, तीन पंचे, तो 0.5, ठीक है। इस तरह से इसका जो वैल्यू आएगा वह 0.5 आ जाएगा। अब जब 0.5 इसका वैल्यू निकलेगा उसकी सहायता से हम क्या निकाल लेंगे, बल निकाल लेंगे, ठीक है। ये जो फार्मूला बताया हूं मैं, फाइव टू जा वन, पाँच तीन, zero point zero five, zero point zero five आएगा एम्पियर जो भी। अब हम यहाँ पर निकाल लेते हैं क्या, F, F equal to I L B. चूंकि F equal to I into L into B that equal to I, तो आई का वैल्यू क्या है 0.05, आई का वैल्यू 0.05 और एल का वैल्यू कितना दिया हुआ है 0.5, 0.05 इंटू 0.5 इंटू चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता 0.15 दिया हुआ है, ठीक है, 0.15 ये हो गया, that equal. अब इसको सॉल्व करो, चलो मल्टीप्लाई करो, कितना आता है इसको, आप लोग मल्टीप्लाई करके बताइए कितना आता है। मैं तो कैलकुलेटर से कर देता हूँ सॉल्व। ये आ जाएगा पचहत्तर तीन तीन दशमलव सात पाँच, तीन दशमलव सात पाँच गुणित दस की घात ऋण थ्री न्यूटन, ये इसका आंसर होगा। ये हो जाएगा बल का मान। ओके, तो इसमें इसी तरह के क्वेश्चन हैं, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इस तरह के क्वेश्चन इसमें इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ये जो क्वेश्चन मैं आपको बताया ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, क्वेश्चन नंबर फोर। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये पैटर्न क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तार की गति, तार का चुंबकीय क्षेत्र में गिरना, ये तार का चुंबकीय क्षेत्र के साथ जो आपेक्षिक गति है इस पर बेस्ड क्वेश्चन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे जो भी क्वेश्चन करा रहा हूं मैं वो सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन है। अगला क्वेश्चन देखो आप, दो मीटर लंबी धातु की एक छड़ जिसके सिरे पूर्व पश्चिम दिशा में है, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, कई बार इसमें क्वेश्चन आया कॉम्पिटिटिव में। दो मीटर लंबी धातु की एक छड़ है, मतलब वही तार है, चालक तार है, जिसे सिरे पूर्व पश्चिम दिशा में है, इसका जो एंड है वो क्या है, पूर्व पश्चिम दिशा में रखा हुआ है। क्षैतिज रूप से नीचे की ओर 10 मीटर तक गिराया जाता है, 10 मीटर तक इसको गिराया जाता है। यदि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक 1.7 point seven into ten to power minus five weber प्रति मीटर स्क्वायर हो तो उसके सिरों के बीच प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान होगा। क्या होगा देखो, सबसे पहले हम लिख लें गिवन, सबसे पहले गिवन लिख लें। दो मीटर लंबी धातु की एक छड़, लंबाई कितना दिया हुआ है टू मीटर, जिसके सिरे पूर्व पश्चिम दिशा में है, वो तो ठीक है, क्षैतिज रूप से नीचे की ओर दस मीटर तक गिरता है, मतलब उसके नीचे गिरने का जो डिस्टेंस है, उसका जो डिस्टेंस दिया हुआ है टेन मीटर का है, मतलब उसके द्वारा एक तरह से क्या कर सकते हैं हम, वो चली गई दूरी है, ठीक है, दस मीटर तक वो नीचे गिरता है, दस मीटर तक नीचे गिरता है। यदि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक दस मीटर तक गिरता है तो प्रारंभिक वेग तो उसका यू होगा, वो गिरता है, हाइट से गिर रहा है। चलो डिस्टेंस को मैं एच से रिप्रेजेंट करता हूं क्योंकि हाइट से गिर रहा है, तो टेन मीटर है, यू तो जीरो होगा कि उसको गिराया जा रहा है, प्रारंभिक वेग शून्य होगा। पृथ्वी का क्षैतिज घटक दिया हुआ है अपने को क्वेश्चन में, मतलब बी का value B equal to one point seven into ten to the power minus five, ध्यान रखना इसका यूनिट नहीं लिख रहा हूं मैं। मतलब तार क्या हुआ, इस तरह से पृथ्वी के क्षैतिज क्षेत्र में नीचे गिर रहा है, तार नीचे गिर रहा है, उस तार की लंबाई दो मीटर है, यहां मान लो रखा है तार और नीचे गिर के वो आया तो उसने टेन मीटर का हाइट मतलब ट्रेवल किया, दस मीटर के हाइट ट्रेवल किया ये।
तो जब उसको हम तार को ऊपर से छोड़ते हैं तो प्रारंभिक स्थिति उसका शून्य है। अब यहाँ पर देखो, चूंकि हमको पता है कि इसका जो फार्मूला होता है, इसके फार्मूला में आता है बी एल वी। अभी मैं आपको फार्मूला बताया हूँ, E equal to B L V होता है, ये फार्मूला बताया E equal to B L V. तो यहाँ पर हमको वेलोसिटी चाहिए, यहाँ पर हमको वेलोसिटी चाहिए, चूंकि E बराबर, स्मॉल ई लिखता हूँ, E इक्वल टू होता है बी एल वी, ये हमारा वेलोसिटी है। तो यहाँ पर हमको इस डेटा के हेल्प से वेलोसिटी निकालना होगा। उसके लिए हम निकालते हैं गति का तृतीय समीकरण। चूंकि थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन से, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन क्यों ये अप्लाई कर रहा हूं, हम इक्वेशन ऑफ मोशन सिचुएशन के हिसाब से लगाते हैं। चूंकि यहाँ पर हमको समय नहीं पता है, तो जब हमको समय नहीं पता होता है तो हम हमेशा गति का तृतीय समीकरण लगाते हैं, क्योंकि गति के तृतीय समीकरण में v square equal to U square plus two A S आता है। तो अंतिम वेग निकालना है अपने को, तो v square equal to U प्रारंभिक वेग है जो कि जीरो है, प्लस टू इंटू ए का वैल्यू गुरुत्वीय त्वरण को हम जी ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर ए जी होगा, और एच जितने हाइट से वो गिर रहा है वो कितना है, टेन है। That implies v square equal to कितना हो जाएगा, ये ये हो जाएगा, आ, रूट निकाल देता हूँ सीधा, मैं सीधा इसका रूट निकाल दूँ तो v इक्वल टू दस से बाहर आ जाएगा टेन रूट टू। इस तरह से v का वैल्यू कितना हो जाएगा, टेन रूट टू हो जाएगा। तो v का वैल्यू जब टेन रूट टू हो जाएगा तो यहाँ पर हम इसको यहाँ पर पुट कर देंगे बी एल वी के फार्मूला में, इसमें तो विद्युत वाहक बल का मान, इसलिए E बराबर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता पता है अपने को एक दशमलव सात गुणित दस की घात ऋण पाँच और गुणित लंबाई पता है दो मीटर और गुणित हमको वेलोसिटी पता है, अभी हमने निकाला है ten root two, ten root of two, ये पता है। इस तरह से सबको मल्टीप्लाई करें, मल्टीप्लाई करके आंसर लिखो। आपको गुणा तो करके देखना पड़ेगा उसका, one point seven in ten power five into two into two, पाँच दशमलव सात छः, पाँच दशमलव सात छः गुणित दस की घात ऋण चार वोल्ट, ये इसका आंसर होगा, ये इसका आंसर होगा। इस तरह से आप देखो, ये हमका हम उसका वोल्ट विभव पता चल जाएगा विद्युत वाहक बल पर। तो ये दोनों क्वेश्चन, ये दोनों क्वेश्चन इस तार का गति और यहाँ पर भी ये जो तार गति कर रहा है उसको नीचे को गिराया जा रहा है, दोनों में इस तरह से कैलकुलेशन होगा और ये फार्मूला इसमें यूज होगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसी पैटर्न के क्वेश्चन है इसमें। बाकी जब हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेंगे तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को हम आपको इन्हीं तरह के प्रश्नों के साथ कराएंगे, लेकिन उसमें थोड़ा हम टेक्निकल क्वेश्चन का प्रैक्टिस कराते हैं ताकि कॉम्पिटिटिव के अकॉर्डिंग आप अभी से थोड़ा सा प्रिपेयर हो सको। तो चलिए कल के क्लास में हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराएंगे, वो भी न्यूमेरिकल ही होंगे। आप सभी को मेरा सजेशन है कि चैप्टर को आप अच्छे से रिवाइज करके आओ। जब तक आप चैप्टर अच्छे से रिवाइज करके नहीं आओगे तब तक आपको न्यूमेरिकल्स करने में मज़ा नहीं आएगा। ओके, हाँ, रूट टू का वैल्यू रख सकते हैं रामकृष्ण। रूट टू का वैल्यू होता है वन पॉइंट फोर वन फोर। यहाँ पर जो रूट टू का वैल्यू है इसको तो आप याद करके रखो। रूट टू का वैल्यू होता है वन पॉइंट फोर वन फोर, तो इसको हम चौदह दशमलव एक चार लिख सकते हैं। मैंने डायरेक्ट आंसर लिख दिया है। रूट टू में जब दस का गुणा होगा तो चौदह दशमलव एक चार होगा, जिसको नियर अबाउट फोर्टीन भी लिख सकते हैं। चलिए ठीक है, तो कल हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करते हैं और उसके नेक्स्ट डे से हम प्रत्यावर्ती धारा का बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, अल्टरनेटिंग करंट। बहुत लंबा चैप्टर है, बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत आराम से उसको पढ़ा जाएगा। Okay okay, thank you, thank you so much.